Good morning everyone. A very good morning to all of you बच्चों and welcome back to the Brahmastra batch for GATE 2023 power systems. और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Relays. तो आपने देखा था लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया सर्किट ब्रेकर, तो we were talking about power system protection. और मैंने आपको सर्किट ब्रेकर के अंदर क्या बताया था, ये relay का काम होता है फॉल्ट को सिस्टम में डिटेक्ट करना, पहचानना कि सिस्टम में फॉल्ट आ गया है, and then it has to inform the circuit breaker that there is a fault, ताकि सर्किट ब्रेकर फॉल्ट को डिस्कनेक्ट कर पाए, सिस्टम को ओपन सर्किट कर पाए। तो आज हम Relays की बात करेंगे यार। मैं आपको इस पे जितने भी तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं हर क्वेश्चन का आइडिया दूंगा, आपको पूरी तरह से बताने वाला हूं कि इसमें 5 या 6 तरह के क्वेश्चंस होते हैं, कैसे आप हर क्वेश्चन को क्रैक कर सकते हो। लेकिन इससे पहले कि हम लोग शुरुआत करें, फटाफट से बेटा आप लोग एक बार लाइक कर देंगे, ज्यादा से ज्यादा इस सेशन को शेयर कर देंगे, सबको बता देंगे that Ankit sir is now live. So let me first start बेटा, आपको बताना है that we have a new offer for you that is Resolve 2023। हम लोग क्या चाहते हैं बच्चों की न्यू ईयर पे आप लोग एक रेजोल्यूशन लें, एक रेजोल्यूशन ऐसा जो आपकी जिंदगी बदल सकता है, एक रेजोल्यूशन ऐसा जिसमें कि आप ये कहते हो कि सर हम तैयार हैं आपके साथ मेहनत करने के लिए, लेकिन हमें कुछ पाना है, हमें कुछ अचीव करना है। और आपकी इसी मेहनत, इसी जज्बे और इसी कोशिश को ध्यान में रखते हुए on the occasion of new year 2023 Unacademy is giving you a discount of 23%। ठीक है, तो अगर अभी आप Unacademy ज्वाइन करते हो to get, uh, to get trained for GATE 2023-2024, तो आपको सभी Subscription पे मिल रहा है 23% discount using the code ANKITESE। तो इस कोड से बेटा सीधे आपको 10% की जगह 23% मिलेगा and then you can start your preparation with us. ठीक है, और बहुत ही जल्द हम लोग यार नए बैचेस भी लॉन्च करने वाले हैं आप लोग के लिए। अभी रिसेंटली एक बैच आपका स्टार्ट हुआ है, आपका जो बैच स्टार्ट हुआ है that is from, uh, December 2021, तो वहां से आपका बैच स्टार्ट हुआ है, दिसंबर, सॉरी 2021 नहीं, दिसंबर 21, तो आपका बैच दिसंबर 21 से स्टार्ट हुआ है। आप उस बैच को भी ज्वाइन कर सकते हो या फिर आगे आने वाले नए बैचेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो 2023 में यार आप लोगों को प्रण लेना है कि मिलके मचाएंगे, मेहनत करेंगे, और उसी के लिए आपको अगर तैयारी स्टार्ट करनी है, this is the best time, join using the code ANKITESE। चलिए तो शुरू करते हैं भाई।
Relay, relay का मतलब क्या होता है भाई? Relay is a sensing device जो कि ये सेंस करता है कि सिस्टम में there is an abnormal situation, normal से कुछ हटके सिचुएशन है, और फिर सर्किट ब्रेकर को सिग्नल सेंड करता है ताकि सर्किट ब्रेकर जो फॉल्टी पार्ट है उसे सिस्टम से डिस्कनेक्ट कर पाए। तो जब कभी फॉल्ट आता है क्या-क्या चीजें बदल सकती हैं? Current, voltage, angle between current and voltage, power, frequency, ये सारी चीजें आपकी चेंज हो सकती हैं in the event of a fault. तो relay इनमें से ही किसी ना किसी क्वांटिटी को मॉनिटर करता है, इनमें से ही किसी ना किसी क्वांटिटी पे वो ऑपरेट करता है। अब relay के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स होती हैं, जैसे पहली होती है एनर्जाइजिंग क्वांटिटी। एनर्जाइजिंग क्वांटिटी का मतलब होता है वो क्वांटिटी जिसके आधार पे आपका relay एक ऑपरेटिंग फोर्स या ऑपरेटिंग टॉर्क पैदा करता है। यानी कि जिस क्वांटिटी को ध्यान में रखते हुए relay काम करेगा या जिस क्वांटिटी से relay के अंदर टॉर्क पैदा होगा, that is the energizing quantity. Pickup, pickup का मतलब होता है कि relay ने सेंस कर लिया है that there is a abnormal condition and now it will send the signal to the circuit breaker. यानी जब relay फॉल्ट को या एबनॉर्मल कंडीशन को डिटेक्ट कर लेता है तब हम उसे क्या कहते हैं? पिकअप। फॉल्ट क्लियरिंग टाइम, ये मैंने आपको कल बताया था भाई। फॉल्ट क्लियरिंग टाइम के बारे में क्या बताया था? The time between the instance of occurrence of the fault and the final arc extinction. मैंने आपको ये बताया था कि फॉल्ट क्लियरिंग टाइम के अंदर तीन टाइम आते हैं आपके। सबसे पहले आता है relay टाइम, फिर आता है बेटा आपका सर्किट ब्रेकर का टाइम, और फिर आता है आपका आर्किंग टाइम। याद है? तो आर्किंग टाइम मैंने बताया भी था, एक से दो हाफ साइकिल होता है, तो that total time is called as the fault clearing time. Nitin बेटा कोई बात नहीं, आज मैं दो पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, आज वाला भी और कल वाला भी, ठीक है। चलिए अब देखो प्रोटेक्शन के अंदर हम टर्म यूज करते हैं primary and backup protection. Primary protection वो होती है बेटा जो कि मेन प्रोटेक्शन स्कीम होती है, जिसकी ये जिम्मेदारी होती है किसी एक पर्टिकुलर रीजन में, किसी एक पर्टिकुलर कंपोनेंट में अगर फॉल्ट आया तो उसको उस फॉल्ट को क्लियर करना पड़ेगा। एज एन एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, जैसे मान लो आपने जनरेटर में कोई प्राइमरी प्रोटेक्शन लगाया, तो उसका काम क्या है कि अगर जनरेटर के अंदर कोई भी फॉल्ट आता है तो उस फॉल्ट को उसे रिमूव करना है। अब प्राइमरी प्रोटेक्शन अक्सर वो होती है which is nearest to the fault, यानी फॉल्ट के सबसे करीब वाला जो relay है उसकी सबसे पहले जिम्मेदारी होती है फॉल्ट को क्लियर करने की। लेकिन कई बार क्या होता है, किसी एरर की वजह से, किसी फॉल्ट की वजह से, किसी मिस्टेक की वजह से ये relay काम नहीं कर पाता। अब बेटा सिस्टम में फॉल्ट अगर हमेशा के लिए रह गया तो सिस्टम डैमेज हो जाएगा। इसीलिए फॉर सेफ्टी मेजर हम क्या करते हैं, बैकअप प्रोटेक्शन भी बनाते हैं कि अगर प्राइमरी नहीं चलेगा तो बैकअप वाला उस फॉल्ट को क्लियर कर देगा।
तो प्राइमरी प्रोटेक्शन कौन सा relay होता है? Whichever is the nearest to the fault, और फॉल्ट से दूर वाले जो relay होते हैं वो बैकअप होते हैं। उनका काम क्या होता है कि अगर प्राइमरी नहीं चल पाया तो बैकअप प्रोटेक्शन काम करेगी। दूसरी बात बच्चों क्या होती है कि कई बार प्राइमरी relay को हम हटा के उसको मेंटेनेंस में डाल देते हैं, उसकी रिपेयरिंग कर रहे होते हैं, उस समय पे भी जो आपका बैकअप वाला relay है it will act as a primary relay, है ना। तो प्राइमरी वाला जब आउट ऑफ सर्विस है तब भी बैकअप काम करेगा, प्राइमरी वाला ऑपरेट नहीं कर पाया तब भी आपका बैकअप काम करेगा। लेकिन प्राइमरी और बैकअप प्रोटेक्शन में कुछ भी कॉमन नहीं होना चाहिए, वरना क्या होगा, किसी कारणवश अगर आपका प्राइमरी वाला relay खराब हो गया तो बैकअप वाला भी खराब हो जाएगा, इनकेस अगर दोनों में कुछ भी कॉमन हुआ। तो बैकअप relay हर जगह प्रोवाइड नहीं करते, वहां प्रोवाइड करते हैं जो बेटा बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, जैसे जनरेटर है, जनरेटर बहुत ज्यादा महंगा होता है तो वहां बैकअप देना जरूरी है। या फिर कोई बहुत सीवियर फॉल्ट है जिसके अंदर बहुत ज्यादा हाई करंट है which can damage the system, तब भी वहां देना जरूरी है। ठीक है जी। टाइम ग्रेडिंग प्रिंसिपल, जैसा देखो मैंने आपको बताया ना कि फॉल्ट के सबसे करीब वाला जो relay होता है that should operate first, that is the primary protection, और फॉल्ट से जो दूर वाले relay होते हैं they are the backup protection. तो हम यहां पे क्या करते हैं, जो फॉल्ट के करीब वाला relay है उसका ऑपरेटिंग टाइम कम लेके चलते हैं और फॉल्ट से दूर वाले relay का ऑपरेटिंग टाइम ज्यादा लेके चलते हैं, ताकि पहले कौन सा relay ऑपरेट करे, जो relay फॉल्ट के करीब है। बट सर बाद में तो दूसरा कर ही जाएगा, नहीं, जैसे ही पहला relay फॉल्ट क्लियर कर देगा तब दूसरा relay ऑपरेट नहीं कर पाएगा, क्योंकि फॉल्ट करंट हो जाएगा जीरो। तो अगर पहला relay काम कर गया तो दूसरा करेगा ही नहीं, और अगर पहला लेट हो गया नहीं कर पाया तब आपका पीछे वाला करेगा। अब यहां पे देखो ये आपका बेटा सोर्स है, ठीक है। जैसे जैसे मेरे बच्चों आप सोर्स से लोड की तरफ जा रहे हो, आप क्या कर रहे हो, टाइम ऑफ ऑपरेशन बढ़ा रहे हो। जैसे देखो यहां पे 0.4 लिया, यहां पे 0.6, यहां पे 1 सेकेंड। तो आप क्या कर रहे हो, टाइम ऑफ ऑपरेशन बढ़ाते जा रहे हो as you are moving from the load to source, या ये कह दो टाइम घटा रहे हो from the source to the load. अब जैसे देखो यहां पे अगर फॉल्ट आया तो ये वाला relay ऑपरेट करेगा ना सबसे पहले 0.4 सेकेंड वाला, तो जो फॉल्ट के सबसे करीब है वही सबसे पहले ऑपरेट करेगा। अगर ये नहीं कर पाया तो 0.6 सेकेंड पे R2 कर देगा, R2 भी नहीं कर पाया तो 1 सेकेंड पे R1 कर देगा। अब आप सोचोगे कि सर अगर फॉल्ट यहां आता तब तो R3 पहले कर जाता, जबकि करना R2 को चाहिए। बेटा अगर फॉल्ट यहां पे आता ना तो R3 तक तो करंट ही नहीं जाता, R1 R2 से होके ग्राउंड में चला जाता, तो R3 को तो पता भी नहीं होता कि फॉल्ट है। फिर कौन से relay एक्टिवेट होते, R1 और R2, इनमें पहले कौन ऑपरेट करता, R2।
तो अगर फॉल्ट R2 के पास आता R3 will not even get the fault current. तो आप ये मत सोचिएगा कि फॉल्ट अगर पहले आया तब भी R3 ही ऑपरेट करेगा। In such a case R2 will operate first. बात समझ में आ गई? इसको टाइम ग्रेडिंग कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं? टाइम ग्रेडिंग। ठीक है, तो देखो यहां पे यही चीज लिखी है कि ट्रिपिंग कुछ इस तरह से होनी चाहिए सच that the relay और the circuit breaker nearest to the faulty part operates first. ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। प्राइमरी प्रोटेक्शन वही होगी जो फॉल्ट के सबसे करीब होगी। अगर लोड साइड एक जनरेटर लगी होगी तो बेटा फिर वो एक तरह से ये हो गया ना, it is fed from both the ends, तब टाइम ग्रेडिंग नहीं करते। टाइम ग्रेडिंग होता है आपका रेडियल सिस्टम में संदीप, रेडियल सिस्टम में होता है। रेडियल सिस्टम माने जहां पे एक सोर्स होता है and then there are different different type of load. ठीक है, अब देखिए relay को कंस्ट्रक्ट कैसे करते हैं। तो relay का पहला कंस्ट्रक्शन होता है attracted armature relay which works on the principle of electromagnetic attraction. इसके अंदर क्या होता है, इस relay के अंदर एक कॉइल, एक इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है जिसमें कि आप करंट फ्लो कराते हो। जब आप इसके अंदर बेटा करंट फ्लो कराते हो तो एक मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है which attracts an iron piece. Just जैसे मूविंग आयरन के अंदर होता है ना, ऐसे ही एक आयरन पीस को अट्रैक्ट करती है। कल मैंने आपको सर्किट ब्रेकर वाले लेक्चर में क्या बताया था, relay जब आयरन को अट्रैक्ट करता है तो सर्किट ब्रेकर का एक्चुअली ये सर्किट पूरा कर देता है और उस सर्किट के पूरे हो जाने से क्या होता है, सर्किट ब्रेकर की कॉइल में करंट फ्लो होता है और सर्किट ब्रेकर की प्लेट्स आपकी सेपरेट हो जाती हैं। तो यहां पे कुछ ऐसा ही होने वाला है। देखो relay का काम क्या होता है कि जब ये एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल को रिसीव करता है, ये उसे मैकेनिकल में कन्वर्ट करता है, यानी कि based on the electrical signal it is going to produce a mechanical motion. What it is going to do, it is going to produce a mechanical motion. तो एक मैकेनिकल मोशन इसको पैदा करना है और मैकेनिकल मोशन करा के इसको क्या करना है, दो कॉन्टेक्ट्स को आपस में जोड़ना है, फिक्स्ड और मूविंग कॉन्टेक्ट्स को। तो देखो मैं आपको इसका कंस्ट्रक्शन दिखाता हूं, आपको समझ आएगा। जैसे यहां पे देखो ये कॉइल है, इस कॉइल में जैसे ही आप करंट या वोल्टेज दोगे it is going to produce a magnetic flux. ये मैग्नेटिक फ्लक्स पैदा करेगा। अब मैग्नेटिक फ्लक्स को क्या चाहिए होता है बेटा, मिनिमम रिलक्टेंस का रास्ता। अब यहां पे ये देखिए, ये जो आपका एयर गैप आ रहा है, इससे रिलक्टेंस बन रही होगी ना, G by mu naught A. तो हम क्या कहते हैं कि phi tends to minimize reluctance. Phi जो है it tends to minimize reluctance.
ठीक है, अब ये कैसे मिनिमाइज करेगा रिलक्टेंस को? By minimising G, air gap को मिनिमाइज करके। अब एयर गैप को मिनिमाइज करने के लिए it will attract this iron, it will attract this iron, इसीलिए बोला अट्रैक्टेड आर्मेचर relay. ये जो आयरन वाला पार्ट है इसको हम मूविंग आर्मेचर कह रहे हैं, तो it is attracting the iron. अब बेटा जब ये नीचे आएगा ना, तो ये वाला जो मूविंग कॉन्टेक्ट है ये फिक्स्ड कॉन्टेक्ट के साथ टच में आ जाएगा। तो यहां से क्या होगा, circuit of circuit breaker gets completed. जैसे फिक्स्ड और मूविंग कॉन्टेक्ट का आपस में कनेक्शन बनेगा, सर्किट ब्रेकर का सर्किट पूरा हो जाएगा, उसमें करंट फ्लो करने लग जाएगा और वो अपनी प्लेट्स को सेपरेट कर देगा। दूसरा कंस्ट्रक्शन यहां पे देखो बेटा, इसमें क्या है कि आपका कॉइल में जब करंट जा रहा है ऐसे, ठीक है, जब आपका कॉइल में करंट जा रहा है ऐसे, तो ये कॉइल मैग्नेटिक फील्ड बनाएगी। अगेन बेटा ये आयरन आर्मेचर को अट्रैक्ट करेगी। अब मैंने आपको कल भी बताया था relay के अंदर दो तरह के फोर्सेस होते हैं, एक जो relay को ऑपरेट कराने की कोशिश करता है और एक जो उसको रोकने की कोशिश करता है। तो यहां पे ये जो स्प्रिंग है, इट प्रोवाइड्स रीस्ट्रेनिंग टॉर्क या रीस्ट्रेनिंग फोर्स। रीस्ट्रेनिंग का मतलब रोकने की कोशिश करेगा। तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये relay को चलाने की कोशिश करेगी, स्प्रिंग रोकने की कोशिश करेगा। अब जैसे ही देखो ये फिक्स्ड कॉन्टेक्ट मूविंग कॉन्टेक्ट के टच में आ जाएंगे, अगेन सर्किट ब्रेकर का सर्किट पूरा हो जाएगा and it will produce a action, या ये कह सकते हो it will break the circuit. ठीक है जी। तो अब यहां पे देखिए क्या होता है कि ये Relays जो है एसी डीसी दोनों को रिस्पॉन्ड करते हैं। ऐसा क्यों? देखो मैं आपको यहां पे बता भी देता हूं कि सीन क्या है। जैसे देखो सिमिलर, ऐसे समझना, operating principle, operating principle is similar to, is similar to moving iron instrument. ठीक है, मूविंग आयरन जैसा ही तो है, मैग्नेटिक फील्ड आयरन को अट्रैक्ट कर रही है। It is similar to moving iron instruments. तो यहां पे जैसे मूविंग आयरन में आपने टॉर्क पढ़ा है ना, half I square D L by D theta, ऐसे ही यहां पे operating force will be proportional to I square. तो आप इसको लिख देते हो के वन आई स्क्वायर। ठीक है, और जो रीस्ट्रेनिंग फोर्स है वो कौन बना रहा है? स्प्रिंग बना रहा है, वो तो करंट या वोल्टेज पे डिपेंड नहीं करता। तो restraining force due to spring, restraining force किसके कारण है? स्प्रिंग के कारण है, इज कंसीडर्ड एज कांस्टेंट।
इसको क्या मान के चलते हो आप? कांस्टेंट। ठीक है भाई, क्योंकि वो करंट या वोल्टेज पे डिपेंड नहीं करेगा, तो F R will be K two. तो अब जो आपका नेट फोर्स बनता है यार, net force becomes operating force minus restraining force. तो आप ये बोलते हो कि relay ट्रिप्स, यानी relay सर्किट ब्रेकर को सिग्नल भेजेगा अगर नेट फोर्स पॉजिटिव आता है, यानी ऑपरेटिंग फोर्स अगर रीस्ट्रेनिंग को डोमिनेट करता है, I greater than root over K two by K one. ये जो root over K two by K one आ गया बेटा, this is called as your pickup current, यानी कि अगर आपका करंट पिकअप करंट से अधिक होगा तब आपका relay ऑपरेट कर जाएगा। Relay ऑपरेट नहीं करेगा उसको बोलते हैं relay blocks. Relay blocks, blocks का मतलब डज नॉट ऑपरेट। उसका कंडीशन होता है फोर्स लेस देन जीरो, यानी I less than root K two by K one. तो जो मिनिमम करंट चाहिए ना relay के ऑपरेशन के लिए, उसको आप पिकअप करंट बोलते हैं। बात क्लियर हो गई? तो यहां पे देखो, क्योंकि ये आई स्क्वायर है, इसका मतलब है नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो करंट, आपका फोर्स पॉजिटिव ही आएगा, इसीलिए it can work for both AC and DC. ठीक है, it can work both AC and DC. Sandeep बेटा वो याद करना पड़ेगा, अभी यूनिवर्सल relay टॉर्क इक्वेशन पे आऊंगा, अभी थोड़ा वेट करो। ये फास्ट relay होते हैं बेटा। फास्ट relay इसलिए होते हैं क्योंकि इनके अंदर कोई भी किसी भी प्रकार का डीले नहीं होता। जैसे ही करंट पिकअप को एक्सीड करता है, this relay starts to operate. अब यहां पे देखिए टाइम वर्सेस करंट का जो ग्राफ है वो इनवर्स ग्राफ है। ऐसा इसीलिए कि एज करंट इंक्रीजेस आपका ऑपरेटिंग फोर्स बढ़ता है, एक्सेलरेशन बढ़ता है। भाई अगर फास्ट मूव करेगा आर्मेचर तो टाइम आपका घटेगा, अगर आप अधिक फोर्स लगाओगे तो कम टाइम के अंदर ये ऑपरेट कर जाएगा। ठीक है, <clears throat> ये बात क्लियर हो गई ना सबको कैसे वर्किंग है। अब इसी का एक थोड़ा सा ऑल्टरनेटिंग वर्जन होता है जिसको कहते हैं balanced beam relay. Balanced beam relay में क्या करते हैं, एक की जगह दो कॉइल लगाते हैं। तो पहली कॉइल कौन सी होती है, ऑपरेटिंग कॉइल। दूसरी कॉइल कौन सी होती है, रीस्ट्रेनिंग कॉइल। यानी इस बार ऑपरेटिंग और रीस्ट्रेनिंग दोनों ही फोर्सेस आप कॉइल की मदद से बना रहे हो। तो ये एक बैलेंस्ड बीम है जो कि बीच में एक पिवट पे लटकी हुई है और इसके दोनों तरफ, जैसे तराजू होता है ना, दोनों तरफ आपने वेट लटका के रखा है जिसको हम बोल रहे हैं प्लंजर। अब इस वाले वेट को ऑपरेटिंग कॉइल नीचे खींचेगी, इस वाले वेट को रीस्ट्रेनिंग कॉइल नीचे खींचेगी। तो ऑपरेटिंग कॉइल जब इसे नीचे खींचेगी तो ये मूविंग और फिक्स्ड कॉन्टैक्ट को पास लाने की कोशिश करेगी।
ये वाले जो कॉन्टेक्ट हैं, this is the fixed contact. तो ये क्या करेगी, फिक्स्ड कॉन्टैक्ट और मूविंग कॉन्टैक्ट को पास लाने की कोशिश करेगी। और रीस्ट्रेनिंग कॉइल जब लेफ्ट में नीचे खींचेगी तो ये मूविंग कॉन्टैक्ट को ऊपर ले जाने की कोशिश करेगी। अगर देखो ये वाला प्लंजर नीचे आता है तो ये ऊपर जाएगा, अगर ये ऊपर जाएगा तो ये फिक्स्ड कॉन्टैक्ट से दूर जाएगा, इसका मतलब है ये अलग करने की कोशिश करेगी। तो रीस्ट्रेनिंग कॉइल दोनों कॉन्टैक्ट्स को दूर ले जा रही है और ऑपरेटिंग कॉइल दोनों कॉन्टैक्ट्स को पास लेके आ रही है। अब यहां पे ये देखिएगा बच्चों कि यहां पे आपके पास जो ऑपरेटिंग फोर्स होगा वो भी कॉइल के कारण है, तो K one I square I O square कह दो। रीस्ट्रेनिंग फोर्स जो है K two I R square. तो नेट फोर्स जो होगा बेटा, operating force minus restraining force is K one I naught square minus K two I R square. तो क्या होगा यहां पे, relay operates when net force is greater than zero, तो K one I naught square is greater than K two I R square, तो I naught is greater than, अब की बार देखो ना आपका जो ऑपरेटिंग करंट वाला पार्ट है उसको आप वेरी कर सकते हो, यानी जो पिकअप करंट है वो आप वेरी कर सकते हो। अगर रीस्ट्रेनिंग कॉइल का करंट वेरी करोगे then you can vary the pickup current. तो पिकअप करंट इस बार फिक्स नहीं आया, pickup current is actually variable. अब यहां पे आप ये देखिए बेटा, ये root K two by K one, ये जो डॉटेड लाइन दिखा रहा हूं ना, this is root K two by K one I R. तो आप ये कहोगे कि ऑपरेटिंग करंट इससे बड़ा आना चाहिए, ऑपरेटिंग करंट इससे बड़ा आना चाहिए, यानी इस लाइन से ऊपर अगर आएगा ऑपरेटिंग करंट तो relay विल ऑपरेट, और इस कॉइल से अगर नीचे आएगा करंट तो relay ब्लॉक्स, relay ब्लॉक्स। लेकिन अगर आप देखोगे बेटा लो वैल्यूज पे आप लीनियर बिहेवियर से डेविएट हो गए। ऐसा इसलिए क्योंकि आपने ना एक स्प्रिंग भी लगा के रखा है, ये जो स्प्रिंग है ये स्प्रिंग को भी आपको ओवरकम करना पड़ेगा, तो you need more operating force and more operating current. तो आप लीनियर बिहेवियर से ज्यादा करंट लगा रहे हो ना, समझ रहे हो, more I naught is required Is required to overcome spring force. मुझे बताओ ये पॉइंट समझ आया? स्प्रिंग जो अपोजिशन देगा उसको ओवरकम करने के चक्कर में और ज्यादा करंट की हमको जरूरत पड़ने वाली है। ये बात क्लियर हो गई? अब मेरे भाई एक चीज समझिएगा, हमें यहां पे स्प्रिंग की जरूरत क्या पड़ी? स्प्रिंग की जरूरत ये पड़ी बेटा कि अगर कभी ऑपरेटिंग कॉइल में कोई करंट नहीं हुआ, मान लो ऑपरेटिंग कॉइल में कोई करंट नहीं जा रहा, तो ये जो रीस्ट्रेनिंग कॉइल है ना, ये प्लंजर को पूरा नीचे ना खींच ले, उसे होल्ड करने के लिए हमने स्प्रिंग दिया एक्चुअली, ठीक है। जब ऑपरेटिंग करंट जीरो होगा तो रीस्ट्रेनिंग कॉइल पूरी तरह से इसको नीचे ड्रैग ना कर ले, उसे रोकने के लिए क्या दिया है? स्प्रिंग। अब अगला आता है इंडक्शन डिस्क relay और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक relay. इसके अंदर क्या होता है, एक मेटल डिस्क होती है, जैसे एनर्जी मीटर में थी ना, ऐसे ही एक मेटल डिस्क होती है जो कि दो मैग्नेट के बीच में रोटेट कर सकती है। अब ये जो दो मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड होती है, ये मैग्नेटिक फील्ड स्पेस और टाइम में डिस्प्लेस्ड होती है, यानी इनके बीच में स्पेस में भी कुछ एंगल बन रहा होगा और टाइम में भी there will be a certain phase shift. अब इसके अंदर क्या होता है, देखो दोनों मैग्नेट जो मैग्नेटिक फील्ड बनाएंगे दैट विल बी एसी। क्या होगी? ऑल्टरनेटिंग होगी, क्योंकि induction phenomena can only work in AC not DC. तो दोनों मैग्नेट जो मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं वो होती है एसी, यानी दोनों मैग्नेट से जो फ्लक्स बनेगा डिस्क के अंदर वो होगा एसी। अब ये फ्लक्स एसी होने के कारण डिस्क में ईएमएफ बनता है, डिस्क में एडी करंट बनता है, यानी दोनों के दोनों मैग्नेट अपने अपने अनुसार डिस्क के अंदर क्या पैदा करते हैं? Eddy current. अब आपके पास क्या है, दो मैग्नेटिक फील्ड हैं और दोनों से दो एडी करंट बन रहे हैं। Magnetic field of first and eddy current of second, magnetic field of second and eddy current of first, इनके इंटरैक्शन से बनता है टॉर्क। क्या होता है? इनके इंटरैक्शन से बनता है टॉर्क। किसके आधार पे? Lorentz force law. Lorentz force law क्या सिखाता है हमें कि जब भी कभी मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में, जहां मैग्नेटिक फील्ड है, अगर वहां कोई कंडक्टर करंट कैरी करे तो उस कंडक्टर पे लगता है फोर्स, उस कंडक्टर पे लगता है फोर्स। अब यहां पे देखिए, जब हमारे पास एक ही इलेक्ट्रोमैग्नेट है, यहां पे दो मैग्नेट तो नहीं है, ये यू शेप का एक ही इलेक्ट्रोमैग्नेट है, तब यहां दो मैग्नेटिक फील्ड बनाने के लिए हम क्या करते हैं, शेडिंग रिंग लगाते हैं। अब शेडिंग रिंग जो है ना, पूरे मैग्नेट पे नहीं लगाई जाती, एक्चुअली थोड़े से हिस्से पे लगाई जाती है। शेडिंग रिंग का पर्पस क्या होता है, हमेशा ध्यान रखिएगा, it produces It produces phase shift, phase shift in flux phi 2 as compared to phi 1. ये एक फेज शिफ्ट पैदा कर देता है बेटा फ्लक्स में। क्या कर देता है? एक फेज शिफ्ट पैदा कर देता है फ्लक्स में due to the shading ring. क्योंकि जब देखो एक ही फ्लक्स है ना, यहां पे अगर आप देखोगे मेरे बच्चों तो यहां पे आपको एक ही फ्लक्स नजर आएगा। तो एक फ्लक्स से तो टॉर्क नहीं बनेगा, हमको दो फ्लक्स चाहिए। तो एक फ्लक्स से दो फ्लक्स बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? शेडिंग रिंग की। एक फ्लक्स ऐसा होगा जो शेडिंग रिंग के थ्रू आएगा, एक फ्लक्स आपका डायरेक्ट आएगा। इन दोनों फ्लक्स के बीच में क्या हो जाएगा? There will be a phase shift. बात समझ में आ रही है? There will be a phase shift. और ये देखो बीच में डिस्क है जो कि आपकी रोटेट करती रहेगी। मुझे बताओ ये चमका? और मैंने जो मेजरमेंट का क्लास लिया था जिसमें एनर्जी मीटर डिस्कस किया था ना, वहां पे मैंने बताया भी था शेडिंग रिंग का, वहां पे मैंने बताया भी था शेडिंग रिंग से क्या होता है। क्या होता है? शेडिंग रिंग के अंदर एडी करंट पैदा होते हैं, वो अपना खुद का भी फ्लक्स बनाते हैं और वो फ्लक्स और जो इस मैग्नेट का फ्लक्स है वो मिलके जो रिजल्टेंट फ्लक्स बनाते हैं, that has a phase shift. दोबारा से सुनना, क्या होता है? शेडिंग रिंग से जब फ्लक्स पास होता है, ठीक है, शेडिंग रिंग से जब फ्लक्स पास होता है तो शेडिंग रिंग में ईएमएफ बनता है और इसके अंदर एडी करंट बनते हैं। शेडिंग रिंग एक कॉपर की रिंग है, तो एक कॉपर की रिंग में एडी करंट आ जाते हैं। अब वो अपना खुद का भी मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं। जब वो अपना खुद का भी मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं तो रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड जो बनेगा, किसका रिजल्टेंट? मैग्नेट का और रिंग का, that will have a phase shift. तो यहां पे देखो हमने क्या दिखाया मेरे बच्चों कि फाई वन और फाई टू के बीच में फेज शिफ्ट है थीटा का। तो जो टॉर्क आता है ना आपका, that is proportional to phi one phi two sine theta. Machine में याद है ऐसे होता था, product of the two magnetic field into sine of angle between them. Machine के अंदर यही तो होता था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क। जब भी दो मैग्नेटिक फील्ड होती थी, product of the two magnetic field and the sine of angle between them. तो यहां पे हम लोग क्या कहते हैं, for maximum torque, for maximum torque phase shift, phase shift between two torques must be 90 degree. दोनों टॉर्क के बीच में जो फेज शिफ्ट है that must be 90 degree. ठीक है भाई। अब देखो इसी का दूसरा कंस्ट्रक्शन होता है जिसको हम बोलते हैं एनर्जी मीटर कंस्ट्रक्शन। इसका एक ऐसा कंस्ट्रक्शन भी होता है which resembles a energy meter.
ठीक है, एनर्जी मीटर कंस्ट्रक्शन। अब ये एनर्जी मीटर कंस्ट्रक्शन में क्या होता है, there are two magnets, one is called as a series magnet, series magnet and the other is called as the shunt magnet. तो बेसिकली यहां पे तो हमने दो मैग्नेट लगाई दिए ना सीधे सीधे, जैसे पिछले वाले कंस्ट्रक्शन में एक ही मैग्नेट था तो दो फ्लक्स बनाने के लिए हमें शेडिंग रिंग की जरूरत पड़ी। यहां पे बाय डिफॉल्ट दो फ्लक्स बन जाएंगे क्योंकि दो अलग-अलग मैग्नेट आ रहे हैं। अब यहां पे ये देखिए, ये जो relay की कॉइल आपको दिखाई गई है, ये जो कॉइल बेटा आपको दिखाई गई है, इस कॉइल में you can change the number of turns and how, by changing the, by changing the plug setting. यहां पे देखो क्या है ना, ये जो प्लग सेटिंग दिखाया गया है, तो यहां पे आपने इस कॉइल में टैपिंग प्रोवाइड की है, तो by changing the tapping you can change the number of turns, और नंबर ऑफ टर्न्स चेंज कर देने से you can change the pickup current, you can change the pickup current. तो यहां पे देखिए number of turns can be changed, can be changed to change I pickup. ठीक है, आई पिकअप बदलने के लिए आप नंबर ऑफ टर्न्स बदलते हैं। ठीक है भाई, तो आई पिकअप का रिलेशन आप यहां से कैसे निकालते हैं बेटा, यहां से रिलेशन ऐसे निकाला जाता है, हम ये कह देते हैं operating force is proportional to N I square which is constant. तो यहां से ऐसा बोल देते हैं I is inversely proportional to root N. तो ऐसे तो आपको क्या चाहिए ना कि जो पिकअप करंट है that is inversely proportional to root N. तो जैसे जैसे आप नंबर ऑफ टर्न्स कम करोगे you can increase the pickup current. और बहुत जगह क्या होता है ना, बहुत जगह ऐसा भी कर देते हैं कि भाई M M F equal to constant करके, ठीक है, M M F equal to constant करके एन आई को कांस्टेंट करते हैं, तो यहां से I is inversely proportional to N आ जाता है। तो आप ऑप्शंस के हिसाब से जज कर लेना। तो बहुत जगह ऑपरेटिंग फोर्स को कांस्टेंट करते हैं और कुछ जगह आपको ऐसा देखने मिलेगा कि आप जो है एमएमएफ को कांस्टेंट करोगे। जस्ट अ मिनट, ठीक है भाई, यहां तक क्लियर है सबको? बताओ मुझे। तो यहां पे आपने दो मैग्नेट्स का यूज किया है, पिछले वाले में देखो एक ही मैग्नेट था तो शेडिंग रिंग लगी थी, यहां दो सेपरेट मैग्नेट आपने यूज किए हैं। अब यहां पे भी देखिए टाइम का जो रिलेशन है विद रिस्पेक्ट टू करंट, तो यहां पे क्या होता है, as current increases operating force increases, और जैसे जैसे ऑपरेटिंग फोर्स बढ़ेगा ऑपरेटिंग टाइम डिक्रीजेस। तो ये जो इनवर्स रिलेशनशिप होती है ना बेटा, ये डिजायरेबल है, ये मत सोचना अनडिजायरेबल है, this is desirable actually. Desirable क्यों है? क्योंकि यार देखो जब सिस्टम में ज्यादा फॉल्ट करंट आ जाए, जब सिस्टम में बेसिकली ज्यादा करंट फ्लो करने लग जाए, तब आप ये चाहोगे इस प्रकार के फॉल्ट को जल्दी से जल्दी क्लियर किया जाए ताकि सिस्टम को डैमेज ना कर दे, क्योंकि जो हाई करंट है that is very very harmful for the system, so that sort of a fault must be cleared faster. अगला आता है भाई plug setting and time setting. क्या होता है ना, टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग नाम का एक टर्म है। ये टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग चीज क्या है बेटा? टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग का मतलब ये होता है कि अब देखो relay के पास दो कॉन्टेक्ट हैं, एक है फिक्स्ड कॉन्टेक्ट और एक है मूविंग कॉन्टेक्ट। अगर हम फिक्स्ड और मूविंग कॉन्टेक्ट के बीच का गैप कम कर दें तो relay can operate faster. तो बेसिकली यहां पे हम लोग क्या करते हैं, we change the separation between the two contacts in order to change the operating time of the relay. इससे क्या होता है, जो relay का ग्राफ है, ये ग्राफ देखो कभी भी चेंज नहीं होता है, ग्राफ ऐसे ही रहता है, लेकिन ऑपरेटिंग टाइम घटेगा या बढ़ेगा तो this graph can shift upwards और डाउनवर्ड्स। तो देखो इस टाइप से, जैसे यहां पे देखिए ये वाला जो ग्राफ है ये time multiplier setting equal to 1 के लिए है। So this gives you the maximum operating time. क्या देता है ये? Maximum operating time. और बाकी, बाकी के जो ग्राफ हैं यहां पे आप क्या कर रहे हो, जो नीचे वाले ग्राफ हैं रिड्यूस सेपरेशन, यहां पे आप क्या कर रहे हो, you are reducing separation of fixed and moving contact, fixed and moving contacts to reduce the operating time. ठीक है, to reduce operating time. बात चमक गई अच्छे से। ऑपरेटिंग टाइम कम करने के लिए आप इन दोनों के बीच का सेपरेशन कम कर रहे हैं। क्लियर है?
नहीं बेटा, क्रीपिंग की यहां पे बात नहीं करते संदीप, ठीक है। तो देखो यहां पे मैंने यही बताया हुआ है बेटा कि अगर डिस्क जो है छोटा पाथ लेगी क्योंकि आपका सेपरेशन कम होगा तो टाइम कम लगेगा। और प्लग सेटिंग के अंदर अभी मैंने आपको बताया ना, जैसे कि आप नंबर ऑफ टर्न्स चेंज करते हो तो you can change the pickup current that is said to be the plug setting, ठीक है। तो यहां पे देखो the arrangement is such that for various plug setting ampere turns remain same. जो मैंने बताया ना एमएमएफ आपका सेम रहता है। इससे क्या होता है, whenever you change the number of turns, whenever you change the number of turns the minimum current required और the pickup current is going to change. ये वाला रिलेशन, ठीक है, N I equal to constant के हिसाब से pickup current is inversely proportional to the number of turns. Please explain from diagram. कौन सा डायग्राम से भाई? मेरे भाई इतने सारे relay मैंने दिखाए हैं, किसी भी relay में अगर तुम मूविंग और फिक्स्ड कॉन्टेक्ट के बीच का गैप कम कर दोगे टाइम कम लगेगा, गैप बढ़ा दोगे टाइम ज्यादा लगेगा। वही तो टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग है बस। तो हमने क्या बोला, टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग का मतलब यह है कि अगर आप फिक्स्ड और मूविंग कॉन्टेक्ट के बीच का गैप बदलते हो टाइम ऑफ ऑपरेशन बदलता है। प्लग सेटिंग का मतलब मैंने क्या बताया कि if you change the number of turns the minimum current required is going to change. तो बताओ भाई इस्माइल, इसमें क्या चीज क्लियर नहीं है, बोलो फटाफट। अगले पे आते हैं बेटा induction cup relay. Induction cup relay जो होता है ना, ये इंडक्शन टाइम सेटिंग वैल्यू, अरे भाई ये एग्जाम्पल दिया है कि टाइम सेटिंग जितनी छोटी होती जाएगी उतना कम टाइम लगेगा, ग्राफ उतना नीचे आता जा रहा है। टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग कम करने का क्या मतलब होता है, that you are reducing the separation of the fixed and the moving contact. Jin contacts को पास लाना है अगर उनके बीच का गैप कम करोगे तो टाइम कम लगेगा, गैप ज्यादा करोगे तो ज्यादा टाइम लगेगा जुड़ने में। तो टाइम बढ़ता जा रहा है टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग बढ़ाने से, या टाइम कम होता जा रहा है by reducing the time multiplier setting. Simple सा लॉजिक सोचो ना यार, दो चीजों को जोड़ना है, वो जितनी दूर होंगी उनको जोड़ने में उतना ही ज्यादा टाइम लगेगा। तो ये सेपरेशन बढ़ाने से टीएमएस आपका बढ़ता है। हाँ जी, अब आता है इंडक्शन कप relay. अच्छा तुमने क्लास लेट ज्वाइन किया, फिर तो बिल्कुल नहीं बताऊंगा, तो पीछे जाके देखो। अब भाई क्लास लेट ज्वाइन किया, अब एक चीज बताओ, किसी भी क्लास में अगर तुम लेट पहुंचोगे तो बाकी बच्चों का क्लास रोक के पहले तुम्हें सेपरेटली अलग से अटेंशन देके समझाया जाना चाहिए कि क्लास में अब तक क्या हो चुका है। ऐसा वीआईपी ट्रीटमेंट किस लिए भाई? हाँ जी, induction cup relay. Induction cup relay में क्या होता है, ये इंडक्शन मोटर के प्रिंसिपल पे काम करता है। यहां पे दो कॉइल होती हैं बेटा जो कि 90 डिग्री पे रखी जाती हैं and they produce a rotating magnetic field.
हाँ, टीएमएस का मैग्नीट्यूड करंट से इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। टीएमएस का मैग्नीट्यूड आप लोग पहले से फिक्स रखते हो, क्वेश्चन में गिवन रहेगा, टीएमएस आपको कभी नहीं निकालना होता है। तो यहां पे क्या होता है, दो कॉइल होती है बेटा which are kept at 90 degree and they produce a rotating magnetic field. अब इन कॉइल्स के बीच के अंदर क्या होता है, एक रोटर रखा जाता है। उस रोटर का कंस्ट्रक्शन क्या होता है, ड्रैग कप रोटर। ये जो कप रोटर होता है it is just like a hollow cylinder, जिसका कि इनर्शिया बहुत कम होता है, इसीलिए बहुत फास्ट रोटेट कर सकता है। तो आप क्या कर रहे हो, दो कॉइल से रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बना रहे हो, बीच में आप एक रोटर रख रहे हो which is a hollow cylinder. तो ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड क्या करती है, इस हॉलो सिलेंडर पे टॉर्क लगाती है and it starts to rotate. और जब ये रोटेट करेगा तो इस पे क्या होगा, इस पे जो मूविंग कॉन्टेक्ट है वो जाके फिक्स कॉन्टेक्ट से चिपक जाएगा और सर्किट ब्रेकर आपका ऑपरेट कर जाएगा। ध्यान रखें, relay का सिर्फ एक ही पर्पस है कि जब भी आप इसको इलेक्ट्रिकल इनपुट दोगे, it has to produce a mechanical motion, it has to produce a mechanical motion. तो यहां पे आप देख सकते हो ना, दो कॉइल हैं जो आपस में 90 डिग्री पे रखी गई हैं, जैसे ये दोनों कनेक्टेड होंगी, और सपोज यहां पे आपकी ये दोनों कनेक्टेड होंगी ऐसे, तो ये दो कॉइल्स हो गई which are kept at 90 degree, बीच में आपका कप रोटर रखा है, ठीक है। तो कप रोटर की खास बात क्या होती है, लेस इनर्शिया, लेस इनर्शिया के कारण फास्ट मूवमेंट, और फास्ट मूवमेंट के कारण क्या होता है, it relay operating time is less. लेकिन यह भी सिर्फ एसी के लिए ही चल सकता है। जो पहले मैंने बताया था ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक अट्रैक्शन और बैलेंस बीम relay, वो एसी डीसी दोनों के लिए चलते हैं। इंडक्शन डिस्क relay और induction cup relay only for AC. जहां वर्ड इंडक्शन आ गया, such type of machine, such type of system can only operate for AC. चमका, बोलो भाई, ये चमक गया, ठीक है जी, हाँ जी। अब आते हैं ओवर करंट प्रोटेक्शन पे। ओवर करंट प्रोटेक्शन क्या होता है भाई, एक ऐसा relay जो कि तब, अ, ऑपरेट करे जब आपका करंट एक प्रीसेट वैल्यू, एक प्री डिफाइंड वैल्यू से ज्यादा हो जाए। वो प्रीसेट वैल्यू क्या होती है, पिकअप वैल्यू। तो एक ऐसा relay जो कि तब ऑपरेट करे when current is greater than the pickup value is said to be the over current relay. इसका यूज कहां होता है, डिस्ट्रीब्यूशन के प्रोटेक्शन में, मोटर के प्रोटेक्शन में, पावर इक्विपमेंट में, इंडस्ट्रियल सिस्टम में। जहां भी हाई करंट आने की संभावना है वहां प्रोटेक्शन के लिए क्या लगाओगे, ओवर करंट relay. अब इसके अंदर देखो अलग-अलग तरह के पार्ट्स होते हैं। जैसा पहला होता है definite time over current relay.
इसका मतलब यह होता है बेटा कि रिगार्डलेस कि करंट आपका कितना है, ये जो relay है ये एक फिक्स्ड टाइम के अंदर ऑपरेट करता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जैसे ही इसके अंदर करंट पिकअप से ज्यादा जाता है, इसकी कॉइल हो जाती है सैचुरेट। कॉइल सैचुरेट होने से मैग्नेटिक फील्ड हो जाती है कांस्टेंट। मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट हो जाने से इसका फोर्स हो जाता है कांस्टेंट, और फोर्स कांस्टेंट हो जाने से ये एक फिक्स्ड टाइम में ही ऑपरेट करेगा। तो जब भी कभी ऐसा बोला जाए ना कि कोई भी relay है जो कि फिक्स टाइम में ऑपरेट कर रहा है इररिस्पेक्टिव ऑफ द करंट, तो उसका एक ही कारण होता है सैचुरेशन। क्या होता है? सैचुरेशन। जब जब सैचुरेशन आता है करंट आपका फिक्स हो, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड फिक्स हो जाती है, जिससे कि फोर्स आपका फिक्स हो जाता है। बात क्लियर हो गई। अगला इंस्टेंटेनियस ओवर करंट relay. इसके नाम से गुमराह मत हो जाना बेटा, इंस्टेंटली कोई relay ऑपरेट नहीं कर सकता। इसका मतलब यह होता है कि जैसे ही करंट पिकअप करंट के ऊपर जाएगा, ठीक है, जैसे ही करंट आपका पिकअप करंट के ऊपर जाएगा तुरंत से ये relay काम करना स्टार्ट कर देगा। तो इस relay को बहुत कम टाइम लगता है ऑपरेट होने में, इसके अंदर किसी प्रकार का कोई डीले हम इंसर्ट नहीं करते हैं। कई बार क्या होता है ना, इस डर से कि relay सब ट्रांजिएंट रीजन में ना ऑपरेट कर जाए, हम इंटेंशनली उसके ऑपरेशन को डीले कर देते हैं कि उसका ऑपरेशन कुछ देर बाद हो, लेकिन इंस्टेंटेनियस ओवर करंट relay में किसी प्रकार का कोई डीले नहीं होता। ये इमीडिएटली अपने ऑपरेशन को शुरू करता है और मिनिमम टाइम के अंदर ऑपरेट करता है। अगला होता है inverse time over current relay. Inverse time over current relay के अंदर क्या होता है बेटा, इसके अंदर जो ऑपरेटिंग टाइम होता है that is, that is inversely proportional to the current. तो जैसे जैसे करंट बढ़ेगा वैसे वैसे टाइम कम होगा। तो जितने भी अभी तक हाइपरबॉलिक ग्राफ दिखाए हैं वो इसी के होते हैं, ठीक है। अब जैसे यहां पे देखो, ये वन, ये थ्री। अब ये वन वाला ग्राफ ना मैं आपको थोड़ा और अच्छे से दिखाता हूं, यहां पे क्लियर नहीं नजर आ रहा होगा। देखो वन वाले ग्राफ में क्या होता है ना, थोड़ा सा और अच्छे से इस फिगर को दिखाता हूं। क्या होता है कि देखो पहले तो ये पिकअप करंट हो गया, पिकअप करंट से पहले तो कोई ऑपरेशन है ही नहीं, ठीक है। ये ऑपरेटिंग टाइम है और ये करंट है और ये पिकअप करंट है। पिकअप से नीचे तो कोई टाइम होगा ही नहीं, या ये कह सकते हो इंफिनिटी होगा कि ऑपरेशन हो ही ना। अब ये जो आपका कौन सा है डेफिनेट टाइम, इसमें क्या होता है, ये फिक्स टाइम में ही ऑपरेट करता है ऐसे, देख रहे हो, इसका टाइम फिक्स है क्योंकि यहां पे तुरंत में सैचुरेशन आ गया। और जो इनवर्स वाला है वो हाइपरबॉलिक चलेगा, हाइपरबॉलिक चलेगा। लॉजिक क्लियर हुआ? इनवर्स वाला हाइपरबॉलिक चलता है और ये फिक्स टाइम के अंदर ऑपरेट करता है। अगला होता है भाई IDMT, inverse definite minimum time relay. इसके अंदर क्या होता है, स्टार्टिंग में तो ग्राफ हाइपरबॉलिक होता है, यानी स्टार्टिंग में time varies inversely with the current, लेकिन जब हाई करंट आता है, जब हाई इनपुट करंट आता है तो ये relay सैचुरेट कर जाता है और सैचुरेशन के कारण यहां पे ऑपरेटिंग टाइम आपका कांस्टेंट हो जाता है, ऑपरेटिंग टाइम आपका कांस्टेंट हो जाता है, यानी लोअर वैल्यूज पे इनवर्स और हायर वैल्यूज पे डेफिनेट, लोअर वैल्यूज पे इनवर्स और हायर वैल्यूज पे डेफिनेट। देखो मैं आपको बना के भी दिखा देता हूं, ठीक है। और मेरे भाई मोटर में जो हाई स्टार्टिंग करंट होता है उसको तो हम कंट्रोल करते हैं ना स्टार्टर की मदद से वैसे भी, ठीक है। और ये जो हाई स्टार्टिंग करंट होता है ये आपका ट्रांजिएंट होता है, यानी ये ज्यादा देर के लिए टिकता नहीं है, तो relay का ऑपरेटिंग टाइम आप उससे ज्यादा रख दो, ठीक है। देख रहे हो सेम क्वेश्चन चिपका दिया इस्तेमा इस्माइल ने भी, ये देखो ऐसे। तो स्टार्टिंग में देख रहे हो इनवर्स चल रहा है और आपका आगे जाके ये डेफिनेट हो जा रहा है, ठीक है भाई। अगला very inverse time, very inverse time के अंदर क्या होता है कि यहां पे इनवर्स कैरेक्टरिस्टिक और ज्यादा होती है, मतलब कि ये जो हाइपरबोला का स्लोप है ये और ज्यादा स्टीप होता है, ये ग्राफ और तेजी से गिरता है, ठीक है, ये ग्राफ आपका और तेजी से गिरता है। तो यहां पे जो ऑपरेटिंग टाइम होता है that is K upon I to the power N minus one. यहां पे ये जो एन है ये 1.02 से लेके 2 तक होता है, यानी 1 से बड़ा है ना, 1 से बड़ा है तो ज्यादा इनवर्स तरीके से वेरी करेगा। और एक्सट्रीमली इनवर्स, एक्सट्रीमली इनवर्स में और ज्यादा तेजी से वेरी करता है, I to the power 3.5 into T is constant, ठीक है। इसका फायदा क्या होता है बेटा एक्सट्रीमली इनवर्स का, इसका फायदा क्या होता है, it can easily discriminate between, extremely inverse का फायदा बता रहा हूं, पहला inrush current and fault current, जो आप लोग भी बोल रहे हो कि स्टार्टिंग में जो हाई करंट होता है वो बहुत तेजी से डीके होता है, तो ये इसमें और फॉल्ट करंट में फर्क पता कर सकता है। क्या होता है ना, देखो मेन जो स्टार्टिंग करंट और फॉल्ट करंट का डिफरेंस है वो क्या है कि स्टार्टिंग करंट जो होता है बहुत तेजी से रिड्यूस हो जाता है, नॉर्मल वैल्यू पे आ जाता है, लेकिन फॉल्ट करंट हाई रहता है और लंबे समय तक हाई रहता है, ठीक है।
अब दूसरी चीज, दूसरी चीज किसके बीच में डिफरेंशिएट करता है? Fault within and outside its protection zone. कौन सा फॉल्ट इसके प्रोटेक्शन जोन के अंदर आ रहा है और कौन सा फॉल्ट इसके प्रोटेक्शन जोन के बाहर जा रहा है, ये उसमें फर्क पता कर सकता है। इसीलिए ये वाला काफी प्रेफरेबल होता है। बात चमकी? बोलो भाई, इनरश और फॉल्ट करंट के बीच में क्या होगा ना, डिफरेंशिएट करने के लिए आप एक्सट्रीमली इनवर्स करोगे। पता है क्यों? देखो, जैसे इनरश करंट है, इनरश करंट जैसे जैसे आपका कम होता जाएगा वैसे वैसे आपका टाइम बढ़ता जाएगा। टाइम बढ़े बढ़ता चला जाएगा तो ये relay कभी ऑपरेट ही नहीं कर पाएगा इनरश करंट के लिए, और करना भी नहीं चाहिए क्योंकि इनरश करंट आना तो बड़ी स्वाभाविक सी बात है। उसका ये मतलब थोड़ी है कि इनरश करंट कोई फॉल्ट हो गया, जब जब मशीन चालू होगी हाई करंट वो ड्रॉ करेगी ही करेगी। तो आप ये देखो ना, जैसे जैसे करंट बढ़ रहा है इसका ऑपरेटिंग टाइम बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है। तो एक्सट्रीमली इनवर्स टाइम में क्या होता है, as current decreases operating time rapidly increases. Logic समझ आया? जैसे ऑपरेटिंग टाइम पहले करंट के हिसाब से वन सेकंड था, अब इतने वन सेकंड होता, इतनी देर में करंट कम हो गया, करंट कम हो गया तो ऑपरेटिंग टाइम टू सेकंड हो गया। अब टू सेकंड तक ये ऑपरेट करता, इतने करंट और कम हो गया, ऑपरेटिंग टाइम और बढ़ गया, तो ऐसे तो ये कभी ऑपरेट ही नहीं कर पाएगा। लेकिन फॉल्ट करंट हाई वैल्यू पे लंबे समय तक टिकता है, तब ये relay ऑपरेट कर देगा। अब मिल गया भाई जवाब संदीप, इस्माइल, सुजीत सबको बताइए। अब देखो plug setting multiplier and TMS. जैसे देखो आप पिकअप करंट निकालते हो ना, सॉरी पर यूनिट वैल्यू निकालते हो, वैसे ही होता है पीएसएम। पीएसएम होता है प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर। देखो यहां से पहला न्यूमेरिकल बनता है Relays का, ये Relays का पहला न्यूमेरिकल सिखा रहा हूं, प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर पीएसएम। क्या होता है, मैंने आपको कल के लेक्चर में दिखाया था, जो relay होता है it is always connected on the secondary side of a current transformer. तो आप क्या लिखते हो कि it is the fault current on secondary side of CT upon pickup current. Basically हम ये देखना चाह रहे हैं कि relay में जो करंट जा रहा है वो पिकअप करंट से कितने गुना ज्यादा है। बेटा इसका तो अभी अंकित मुझे कोई आइडिया नहीं है, अभी क्लास लेते लेते मैं कैसे बताऊंगा बताओ। तो यहां पे हम क्या कहते हैं, fault current by CT ratio या इनटू सीटी रेशो लिख लो।
divided by I pickup. ये सीटी रेशो से मेरा क्या मतलब है? सीटी रेशो मैं किसको बोल रहा हूं? मैं सीटी रेशो बोल रहा हूं सेकेंडरी अपॉन प्राइमरी करंट। यानी अगर 500 बाय 5 का है ना, तो मेरे हिसाब से रेशो जो है दैट इज 5 अपॉन 500। समझ गए मेरे को रेशो कैसे लेना है, सेकेंडरी बाय प्राइमरी। ये हुआ, ये प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर होता है। अब इसमें क्या होता है, पिकअप करंट हम लोग कैसे लिख देते हैं, हम इसको लिखते हैं relay setting into rated current of relay. अब ये जो relay सेटिंग होती है ना, ये आपकी 100% से ज्यादा होती है, क्योंकि relay के रेटेड करंट से ज्यादा पे वो ऑपरेट करता है। यानी relay के रेटेड करंट से ज्यादा करंट जब आएगा ना, तभी relay उसको फॉल्ट मानेगा। तो this is greater than 100%। अब बहुत बार क्या होता है ना कि आपका relay का रेटेड करंट मेंशन्ड नहीं होता। अगर relay का रेटेड करंट मेंशन्ड नहीं है तब आप क्या कीजिएगा, assume rated secondary current of CT, क्योंकि relay सेकेंडरी साइड पे लगता है ना, rated secondary current of CT as rated relay current. Secondary की जो रेटिंग होगी वही आपका relay का भी रेटेड करंट कहलाएगा। अब टाइम ऑफ ऑपरेशन जब निकालने की बात आती है तो time of operation is actually a function of plug setting multiplier. लेकिन इसमें एक बात का खास हमें ध्यान रखना होता है बेटा कि टाइम ऑफ ऑपरेशन जो गिवन होता है ना टेबल में या ग्राफ में, वो T M S equal to 1 के लिए गिवन होता है। आप उसमें टीएमएस मल्टीप्लाई करेंगे तब आपको ऑपरेटिंग टाइम मिलेगा, क्योंकि जैसा मैंने बताया ना, आप टीएमएस कम कर लेते हो by reducing the separation between the fixed and the moving contact. तो जब आप टीएमएस कम कर लेते हो तो आपका ऑपरेटिंग टाइम कम हो जाता है। तो जो भी ऑपरेटिंग टाइम है टीएमएस इक्वल टू 1 के लिए, उसमें आप टीएमएस मल्टीप्लाई करके उसको एक्चुअल वैल्यू में कन्वर्ट करोगे। अब जरा एक क्वेश्चन देखिए, which of the following correctly represents the sequence of operation of isolator, circuit breaker and earthing switch while operating a circuit? कौन सा सीक्वेंस सही है, जल्दी से चेक करके बताइए भाई।
क्या आ रहा है? Answer will be A. पहले सर्किट ब्रेकर खुलेगा बेटा, फिर उसके बाद आइसोलेटर खुलेगा। जो लोग बी दे रहे हैं, आइसोलेटर कभी भी पहले नहीं ओपन हो सकता। मैंने क्या बताया था, आइसोलेटर तब ओपन होता है जब करंट जीरो हो जाए। अगला देखिए, fault current is 200 ampere, relay setting is 50%, CT ratio दिया है, प्लग सेटिंग पूछा है। बताइए plug setting multiplier. Fault current को सेकेंडरी पे ले जाओ, ये 2000 कर लेना। फॉल्ट करंट को सेकेंडरी पे ले जाओ। अब आप relay सेटिंग से पिकअप करंट निकालो and then calculate the plug setting multiplier. Come on everybody, फटाफट करेंगे सभी लोग। क्या आ रहा है? 1। देखो फॉल्ट करंट को जब हम सेकेंडरी पे लेके जाएँगे तो we will write 2000 into five by four hundred, तो that is 25। I pickup 50% बोला है ना, तो 50% of the rated current. Rated current क्या लोगे? 5, तो 2.5। अब यहां से प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर आएगा 25 by 2.5, that is 10, that is 10। ठीक है, अगला करेंगे। An IDMT type overcurrent relay is used to protect a feeder through a 500:1 CT. The relay has a plug setting of 125% TMS 0.3. Find the time of operation if a fault current of 5000 ampere flows through the feeder. This is the relay characteristic PSM versus time. The time is given for TMS equal to 1 and 100% current corresponds to 1 ampere current. ये बोल रहा है 100% करंट का मतलब है 1 एम्पियर, जो कि आपका सेकेंडरी का रेटेड करंट भी है, जो कि होना भी चाहिए। हमने यही तो बोला था relay का रेटेड करंट जो होता है वो सीटी का सेकेंडरी करंट होता है। वही चीज ये लास्ट लाइन में आपको मेंशन करके दे रहा है। चलिए फटाफट, कम ऑन। सौरभ कह रहे हैं ए आ रहा है, बाकी लोग बताइए भाई, बाकी लोग भी बोलो।
देखें, देखो पहले पिकअप करंट निकाल लो, 125% बोला है तो 125 बाय 100, रेटेड करंट है 1, तो 1.25 एम्पियर। और मेरे भाई फॉल्ट करंट सेकेंडरी साइड पे क्या होगा, ये होगा आपका कितना, 5000 into 1 by 500, that is 10 ampere. अब प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर क्या होगा, 10 by 1.25, that is 8। अब जब आपका PSM 8 होता है तो आपका टाइम कितना आता है, 3.2। टेबल में ऐसा ही दिख रहा है। लेकिन मेरे भाई ये जो टाइम है ये TMS इक्वल टू 1 के लिए है, तो आपको TMS भी मल्टीप्लाई करना है ताकि सही ऑपरेटिंग टाइम निकले। TMS 0.3 गिवन है, तो आंसर विल बी ए। ये होता है पूरा एक ओवर करंट relay का सवाल इस टाइप से। पहले PSM निकालते हैं, फिर टेबल या ग्राफ से आपको टाइम मिलता है, फिर उसमें TMS मल्टीप्लाई किया जाता है। अगला देखो ये ग्राफ वाला आ गया। An IDMT type over current relay has a current setting of 150%, time multiplier setting 0.5. The primary of relay is connected to secondary of CT having a ratio of 400 by 5. What is the time of operation if the circuit carries a fault current of 5000 ampere? और ये ग्राफ दे रखा है, करो जरा, करो फटाफट से भाई, क्या आ रहा है देखो। फॉल्ट करंट को आप सेकेंडरी।
अभी बताओ, अभी ऑडियो क्लियर है? अभी ऑडियो आ रही है? चलो, तो ये 62.5 आ गया भाई। अब यहां पे क्या बोला है कि 150% का सेटिंग है, तो पिकअप करंट निकाल लो, 150 बाय 100 इंटू कितना 5, तो ये हो जाएगा 7.5 एम्पियर। अब plug setting multiplier is 62.5 by 7.5, 15 into 5, 5 into 15, 5 into 125, ये कितना आ गया? मेरे ख्याल से 75 पे ये गया तो 25 पे काट दो ना 3, तो 8.333। तो देखो इसका टाइम जो है 2 और 4 के बीच में होना चाहिए, लेकिन आपको टीएमएस भी मल्टीप्लाई करना होगा। टीएमएस कितना दिया है? 0.6, तो 0.6 मल्टीप्लाई करते हो तो answer should lie between 1.2 and 2.4। 1.2 और 2.4 के हिसाब से तो नन आना चाहिए, ठीक है, नन ऑफ दीज, क्योंकि 8.335 और 10 के बीच में आएगा ना, 8.335 और 10 के बीच में आएगा। बात क्लियर हो गई? चलो अब अगले पे आते हैं, that is the universal relay torque equation. क्या होता है, ये एक ऐसी इक्वेशन है जो कि हर तरह के relay के टॉर्क को बता सकती है। तो इसके अंदर देखो क्या क्या होता है, K one mod I square, K two mod V square, K three mod V mod I cos theta minus tau and then minus K four. अब यहां पे बेटा ये जो पहली टर्म होती है दिस रिप्रेजेंट्स ओवर करंट, यानी ये करंट के आधार पे बनी है, ये वो कॉइल पैदा कर सकती है जिस कॉइल में करंट फ्लो करेगा।
दूसरी जो टर्म है दैट रिप्रेजेंट्स ओवर वोल्टेज, यानी ये वो कॉइल प्रोड्यूस करेगी जिसका करंट वोल्टेज के प्रोपोर्शनल है, ठीक है, वोल्टेज के प्रोपोर्शनल है। बेटा टाइनी यूआरएल पे तो आज की डेट में मेरा कुछ भी कंटेंट नहीं है, तो कौन सा टाइनी यूआरएल चला रहे हो? And this is your directional term. क्या है ये? Directional term. यहां पे क्या होता है, ये जो थीटा होता है, angle between V and I, और ये जो टाउ होता है, tau, tau is a preset parameter, ये पहले से सेट किया जाता है टाउ एक सर्टेन वैल्यू पे, ठीक है। और ये जो के फोर है, this is due to spring. अब देखो जितने भी relay होते हैं ना, उनके अंदर सारी टर्म्स नहीं होंगी, इनमें से कुछ कुछ टर्म्स होंगी। तो किसी relay में ओवर करंट होगा, किसी में ओवर वोल्टेज होगा, किसी में डायरेक्शनल होगा, बट हर relay के अंदर इसमें से अलग टर्म्स इंक्लूडेड होती हैं। अब जैसे ओवर करंट relay की बात करें तो ओवर करंट relay में जो टॉर्क होता है that is K one mod I square minus K four. तो इसमें ना तो ओवर वोल्टेज वाली टर्म होती, ना तो डायरेक्शनल वाली टर्म होती, इसमें बस ओवर करंट और स्प्रिंग वाली टर्म ली जाती है। तो के टू और के थ्री जीरो होते हैं। अब यहां पे आप क्या कहते हो बेटा कि relay ऑपरेट्स, relay मेरा कब ऑपरेट करेगा? When the torque is greater than zero. तो K one mod I square is greater than K four, यानी कि mod I is greater than under root में के फोर बाय के वन। ये जो रूट में के फोर बाय के वन है, what is this? This is your pickup value, ठीक है। ऐसा ही तो आज हमने देखा था अट्रैक्टेड आर्मेचर relay में, तो वही सिमिलर टाइप का रिलेशन आपको कहां से मिल गया? यूनिवर्सल relay टॉर्क इक्वेशन से। आदित्य बेटा अगर वेबसाइट नहीं चल रही है थोड़ी देर में ठीक हो जाएगी। सुबह सात बजे मैंने क्लास लिया तब ठीक ही चल रही थी ना। यूजुअली अनअकैडमी वेबसाइट अगर कभी डाउन होती है तो विद इन अ फ्यू आवर्स वो ठीक हो जाती है। तो काहे इतना परेशान हो गए, दो तीन घंटे बैठ जाओ, दो तीन घंटे अपना प्रैक्टिस कर लो, नहीं तो ये लेक्चर देख लो, कुछ ना कुछ तो रिवीजन हो ही जाएगा। अगला होता है भाई डायरेक्शनल relay. डायरेक्शनल relay का काम क्या होता है कि जब पावर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो करती है then this relay will not operate. लेकिन अगर पावर का फ्लो, अगर पावर का फ्लो रिवर्स हो जाता है then this relay is going to operate. कई बार जैसे क्या होता है, आप लोग जानते हो कि फॉल्ट जब आता है तो एक सिंक्रोनस मोटर एक जनरेटर की तरह बिहेव करने लगती है, इट स्टार्ट्स डिलीवरिंग पावर। तो उस सिचुएशन में पावर का फ्लो रिवर्स हुआ, तो अगर वहां पे आप एक डायरेक्शनल relay लगा दोगे then that directional relay will detect That there is a fault. वो क्या डिटेक्ट कर लेगा? That there is a fault. अब इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो टॉर्क होता है उसमें सिर्फ के थ्री वाली टर्म लेते हैं, mod V mod I cos theta minus tau. ठीक है, तो हम कहते हैं मैक्सिमम टॉर्क कब होगा? When theta equal to tau. और जीरो टॉर्क कब होगा भाई? जीरो टॉर्क जब होगा जब theta minus tau is plus minus ninety. तो इसका ग्राफ देखिएगा, ये वोल्टेज का एक्सिस है, ये आपका करंट का एक्सिस है, और करंट वोल्टेज से कितना एंगल लैग कर रहा है, that is by angle theta. और ये जो डॉटेड लाइन है, ये डॉटेड लाइन का एंगल है टाउ। तो हम लोग क्या बोलते हैं, ये जो डॉटेड लाइन है, अगर थीटा इसके ऊपर लाई कर गया that is the maximum torque line, और थीटा अगर इससे 90 डिग्री पे चला गया तो that is a zero torque line, that is a zero torque line. अब यहां पे फंडा ये होता है बेटा, relay ऑपरेट्स, relay कब ऑपरेट करता है? When torque is greater than zero, cos theta minus tau is greater than zero, तो थीटा माइनस टाउ जो लाई करेगा that will lie between minus ninety and ninety. तो टाउ से 90 इधर, देखो टाउ से 90 इधर और टाउ से 90 इधर, इसमें relay ट्रिप करेगा, यानी सर्किट ब्रेकर को इन्फॉर्म करेगा, और ऊपर में relay ट्रिप नहीं करेगा। दोबारा से समझना, एक वोल्टेज एक्सिस बनाई, मैंने बोला करंट इससे थीटा एंगल लैग कर रहा है, टाउ एक पहले से प्रीसेट एंगल है, तो अगर थीटा टाउ के बराबर होता है तो टॉर्क मैक्सिमम आता है क्योंकि कॉस 1 हो जाता है, और टाउ से 90 डिग्री पे जो लाइन है that indicates zero torque. तो ये जीरो और मैक्सिमम के इस तरफ क्या है, पॉजिटिव टॉर्क है जहां relay ऑपरेट करता है, इसके ऊपर नेगेटिव टॉर्क है जहां relay ऑपरेट नहीं करता है। तो इसीलिए इसके नीचे दिखाया ट्रिप और इसके ऊपर दिखाया ब्लॉक। तो डायरेक्शनल relay का फंडा समझिए, जब भी पावर फ्लो रिवर्स होता है, अगर वहां डायरेक्शनल relay लगा होता है, it detects a fault. Distance relay, distance relay बेटा तब ऑपरेट करता है when the fault lies within a certain distance of the relay. इस relay के अंदर क्या होता है, एक पोटेंशियल ट्रांसफार्मर, एक करंट ट्रांसफार्मर लगाया जाता है। ये क्या करते हैं, ये वोल्टेज और करंट को स्टेप डाउन करके relay को प्रोवाइड करते हैं। After stepping down the voltage and the current, तो relay क्या करता है, ये वोल्टेज और करंट का रेशो मेजर करता है, और ये रेशो अगर एक सर्टेन वैल्यू से नीचे आता है तो relay will operate, और अगर ये सर्टेन वैल्यू के ऊपर आता है relay will not operate. फंडा ये होता है बेटा कि वोल्टेज और करंट का ratio represents the impedance. Impedance is always proportional to the distance.
तो रेशो एक सर्टेन वैल्यू से कम आने का मतलब है डिस्टेंस एक सर्टेन वैल्यू से कम होना। डिस्टेंस एक सर्टेन वैल्यू से कम होने का मतलब है कि फॉल्ट relay के एक सर्टेन डिस्टेंस के अंदर लाई कर रहा है। तो अगर फॉल्ट relay के रेंज में लाई कर रहा है, relay के एक सर्टेन डिस्टेंस के अंदर लाई कर रहा है, then the relay is going to operate. Relay is going to operate. बात समझ में आई क्या कर रहे हैं हम लोग? जहां पे relay लगाए पहले वोल्टेज करंट को स्टेप डाउन कर रहे हैं, दोनों को relay में पास कर रहे हैं, relay चेक कर रहा है वोल्टेज करंट का रेशो, अगर ये एक सर्टेन वैल्यू से कम आया then the relay is going to operate. अब डिस्टेंस relay में तीन तरह के relay होते हैं, impedance relay, reactance relay and the mho relay. अब यहां इंपीडेंस relay का फंडा क्या होता है? इंपीडेंस relay में क्या होता है, जो टॉर्क होता है आपका वो होता है K one mod I square और K two mod V square वाले को नेगेटिव ले लेते हैं क्योंकि यहां पे जो पहली टर्म है this is operating and the second term is restraining. तो यहां पे रीस्ट्रेनिंग कॉइल किससे चल रही है? जैसे बैलेंस बीम relay लगा लो तो ऑपरेटिंग कॉइल चल रही है करंट से, रीस्ट्रेनिंग कॉइल चल रही है वोल्टेज से। तो हम यहां पे क्या कहेंगे, that the relay operates. Relay कब ऑपरेट करेगा? When the torque is greater than zero, यानी K one mod I square is greater than K two mod V square. तो इससे क्या समझे? इससे ये समझे कि mod V upon mod I is less than root over K one by K two, यानी mod Z is less than mod Z R S. ये मॉड जेड आर एस क्या होता है भाई? This is your relay setting impedance. तो जब हम इसकी कैरेक्टरिस्टिक बनाते हैं भाई, तो हम बनाते हैं आर एक्स प्लेन में। आर एक्स प्लेन में जो मॉड ऑफ जेड होता है that is representing a circle. तो हम एक सर्कल बना लेते हैं। इस सर्कल का जो रेडियस है मेरे बच्चों, ये है मॉड जेड आर एस। इस सर्कल का रेडियस कितना है? Mod Z R S. तो अगर आपका डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन इसके रेडियस से कम हुआ, मॉड जेड जो होता है ना, mod Z is distance from origin. R X plane में मॉड जेड जो होता है that is distance from origin. अगर डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन इसके रेडियस से कम हुआ, यानी आप इस सर्कल के अंदर लाई करें, then the relay will trip.
Relay circuit breaker को ट्रिप करा देगा। अगर इस सर्कल के बाहर आप गए तो relay will block, it will not operate the circuit breaker. अगला होता है बेटा रिएक्टेंस relay. रिएक्टेंस relay में क्या होता है कि जो आपका ऑपरेटिंग टर्म है, आपका ऑपरेटिंग टॉर्क जो आता है वो किससे आता है? वो करंट से आता है। ये पहले से फिक्स है बेटा। और जो रीस्ट्रेनिंग टॉर्क है वो आपका डायरेक्शनल टर्म से आता है। अब डायरेक्शनल टर्म में भी क्या होता है कि, आ, फिक्स कर दिया जाता है टाउ को 90 degree, cos theta minus 90 या कॉस 90 माइनस थीटा एक ही बात है, साइन थीटा, तो ये हो जाता है। अब आप यहां पे क्या कहते हो, यहां पे आप ये कहते हो that relay operates, relay operates कब? जब टॉर्क इज ग्रेटर देन जीरो, यानी K one mod I square is greater than K three mod V mod I sine theta. तो यहां पे क्या होता है कि mod V by mod I sine theta is less than K one by K three, mod V by mod I mod Z, mod Z sine theta is less than K one by K three, mod Z sine theta होता है reactance, reactance less than K one by K three. तो इस relay की खासियत ये होती है कि इसका ऑपरेशन रेजिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता, सिर्फ किस पे करता है? रिएक्टेंस पे। तो आर एक्स प्लेन में हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाते हैं जिसका इंटरसेप्ट होता है के वन बाई के थ्री। तो हम कहते हैं रिएक्टेंस अगर के वन बाई के थ्री से नीचे हुई तो relay विल ऑपरेट, और के वन बाई के थ्री से ऊपर हुई तो it will not operate, it will not operate. ठीक है, अगला आता है मो relay. मो relay के अंदर क्या हम लोग करते हैं भाई, यहां पे हम कहते हैं ऑपरेटिंग टर्म जो होती है, ऑपरेटिंग टर्म वो डायरेक्शनल वाली होती है, यानी mod V K three mod V mod I cos theta minus tau, और यहां पे रीस्ट्रेनिंग टर्म होती है वोल्टेज वाली। तो आप यहां पे कैसे लिख सकते हो torque, K three mod V mod I cos theta minus tau minus K two mod V square. अब आप क्या कहोगे, आप कहोगे relay operates When torque is greater than zero, तो K three mod V mod I cos theta minus tau is greater than K two mod V square. ठीक है जी। अब यहां पे क्या होगा, यहां पे ये हो जाएगा mod V by mod I is less than K three by K two cos theta minus tau. ठीक है जी। तो mod Z is less than, अब जब इसकी कैरेक्टरिस्टिक बनाते हो तो क्या आता है बेटा, it becomes a circle passing through origin. ये ध्यान रखना, it is a circle passing through the origin, जिसके अंदर अगर आप रहे तो it will give you operation, और बाहर अगर आप रहे it will not give you any operation. और इसका जो डायमीटर होता है ना, डायमीटर होता है ये K three by K two, इसका डायमीटर है, और ये एक राइट एंगल ट्राइंगल बन जाता है ऐसे। तो ये जो लेंथ होती है this is K three by K two cos theta minus tau. तो देखो इंपिडेंस relay का circle centred at origin, reactance relay का कैरेक्टरिस्टिक एक हॉरिजॉन्टल लाइन, और मो relay का characteristic is a circle passing through origin. अब एप्लीकेशन, एप्लीकेशन में क्या होता है, ये जो रिएक्टेंस relay है ये रेजिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता है, तो इसमें इसकी यूज कहां पे करते हैं, अर्थ फॉल्ट प्रोटेक्शन में, क्योंकि अर्थ फॉल्ट के अंदर क्या होता है, अर्थिंग रेजिस्टेंस वेरी कर सकता है, और क्योंकि ये relay रेजिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता तो that is why it is most suitable against the earth fault. दूसरी चीज, इसका यूज किया जाता है शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में, क्योंकि शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन का रेजिस्टेंस बहुत छोटा होता है, which is comparable to arc resistance. तो कई बार ऐसा हो सकता है कि आर्क रेजिस्टेंस आने के कारण आपका रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाए, क्योंकि शॉर्ट लाइन का रेजिस्टेंस वैसे भी कम है, आर्क रेजिस्टेंस ऐड होके it will increase the resistance. तब भी हम किसका यूज करते हैं, रिएक्टेंस relay का, which does not depend on resistance. Mho relay का यूज किया जाता है बेटा लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में, because it is not at all affected by the synchronizing power surges. ये जो पावर सर्जेस फ्लो करते हैं इस पे डिपेंड नहीं करता है, और सर्जेस किस में आते हैं, लॉन्ग लाइन के अंदर, तो वहां पे सबसे इफेक्टिव relay कौन सा है, मो relay. और इंपिडेंस relay किस में यूज करते हैं, impedance relay is used in case of medium transmission line. और मो relay की एक प्रॉपर्टी और याद रखना, it is inherently directional.
क्योंकि इसमें जो ऑपरेटिंग टॉर्क है वो कौन सी टर्म से बन रहा है, वो डायरेक्शनल टर्म से बन रहा है, तो बाय डिफॉल्ट ये जो relay है दिस इज डायरेक्शनल। अगला होता है डिफरेंशियल relay. डिफरेंशियल relay का काम क्या होता है कि कोई भी प्रोटेक्टेड एलिमेंट है, इसके दोनों एंड पे जो करंट होता है उसके डिफरेंस के आधार पे ये ऑपरेट करता है। ये चेक करता है दोनों एंड के करंट्स में कितना डिफरेंस है। If there is a large difference then there will be a fault between the two ends and that is how it detects a fault. लेकिन ये फॉल्ट बेटा तब ही डिटेक्ट कर सकता है जब, जब फॉल्ट आपका दोनों एंड के बीच में हो। अगर इन दोनों एंड के बाहर कभी फॉल्ट आया, जब ये दोनों एंड के बाहर कभी फॉल्ट आया तो then it will not be able to detect a fault. तो it can only detect a fault within the protected element, और you can say it operates for the internal fault but not for the external fault. अब यहां पे देखो एक टेक्निक सीखनी बहुत जरूरी है, that is direction of the current. ध्यान से देखिएगा, आपको ना ऐसे सीटी बना के देता है, सीटी माने करंट ट्रांसफॉर्मर। इसका जो प्राइमरी है ये वायर ही प्राइमरी होती है और ये वाली आपकी सेकेंडरी होती है। अब मान लो रेशो है one is to K, K is less than one, step down होता है ना। अब यहां पे क्या होगा बेटा, यहां पे ना ये डॉट बना के दे देगा, जैसे मान लो डॉट ऐसे बनाई। अब जब करंट यहां पे दे दिया जाए आई, तो आप ये देखिएगा ऊपर वाली डॉट प्राइमरी की है तो डॉट में एंटर कर रहा है, तो नीचे वाली डॉट से लीव करना चाहिए के आई। ऐसे डायरेक्शन सोचना है, अगर ऊपर वाली डॉट में एंटर कर रहा है तो नीचे वाली डॉट से लीव करना चाहिए। अब ऐसे ही सोचो, अब इस डॉट से करंट बाहर जा रहा है ना, इस डॉट से बाहर जा रहा है तो इसमें एंटर करेगा के आई। क्लियर हुआ लॉजिक? आप सेकेंडरी पे ऐसे करंट चेक करोगे बेस्ड ऑन द डॉट। तो जैसे देखो यहां पे अगर आपके पास आई वन करंट है और यहां पे है आई टू, तो यहां पे आपका करंट हो जाएगा के I one और यहां हो जाएगा के आई टू। अब जरा यहां पे देखिएगा डायरेक्शन, I one इस डॉट से लीव कर रहा है, देखो इस डॉट से लीव कर रहा है, तो यहां से इस डॉट पे ये एंटर कर रहा है के I one. I to इस डॉट पे लीव कर रहा है तो के आई टू आपका यहां पे एंटर करेगा।
तो यहां से निकलेगा, सीधी सी बात है। अब बीच में क्या होता है ना बेटा, ये होता है एक ओवर करंट relay. ये क्या चेक करता है कि जब इसके अंदर जाने वाला करंट पिकअप करंट से ज्यादा होगा तो it is going to operate. अगर इसका करंट पिकअप करंट से ज्यादा होगा तो it is going to operate. तो यहां पे अगर आप करंट देखेंगे ध्यान से तो K mod I one minus I two आप कह सकते हो। तो जब ये दोनों करंट का difference multiplied by K is greater than pickup current, then the relay operates. चमका बोलो, तब ये आपका relay ऑपरेट करेगा। ठीक है भाई, ये होता है डिफरेंशियल relay. तो डिफरेंशियल relay की लिमिटेशन क्या आ गई? अगर बेटा डॉट्स नहीं गिवन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है वीरेंद्र का, अगर डॉट नहीं गिवन है तो आप डायरेक्टली करंट्स का डिफरेंस ही ले लेना, K mod I one minus I two. तब आप केयर ही मत करना कि दोनों करंट ऐड होने चाहिए या सब्ट्रैक्ट, क्योंकि डॉट अगर मैं हिला दूं तो ऐसा भी हो सकता है करंट सब्ट्रैक्शन की जगह एडिशन हो जाए। लेकिन अगर डॉट ना गिवन हो, इन दैट केस आप बाय डिफॉल्ट सब्ट्रैक्शन कर लेंगे। ठीक है जी। अब देखो यहां पे लिमिटेशन क्या आ गई। पहली बात तो फॉल्ट दोनों एंड के बीच में होगा तभी ये डिटेक्ट करेगा। दूसरी बात बेटा कि दोनों के दोनों सीटी आपके आइडेंटिकल होने चाहिए, दोनों का जो रेशो है वो सेम होना चाहिए, वरना भले ही दोनों का प्राइमरी करंट सेम हो, अगर रेशो अलग-अलग होगा तो सेकेंडरी करंट अलग आएगा। सेकेंडरी करंट अगर अलग आया तो कॉइल को क्या लगेगा, फॉल्ट है। कॉइल तो सेकेंडरी करंट पे चल रही है ना, उसको थोड़ी पता प्राइमरी करंट। तो अगर आपका टर्न्स रेशो अलग होने से भी सेकेंडरी करंट अलग हो गया तब भी कॉइल इसको फॉल्ट ही समझेगी। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, we use a biased differential relay. क्या यूज करते हैं, बायस्ड डिफरेंशियल relay. ठीक है, अब इसके अंदर क्या करते हैं, जैसे बैलेंस बीम relay था ना, उसके अंदर एक रीस्ट्रेनिंग कॉइल थी, तो यहां पे भी रीस्ट्रेनिंग कॉइल है जो कि दो हिस्सों में डिवाइडेड है, एन आर बाई टू और इधर भी एन आर बाई टू, और ऑपरेटिंग कॉइल के टर्न्स है एन नॉट. अब देखो ऑपरेटिंग कॉइल में अभी भी वही करंट जा रहा है K I one minus I two पहले जैसे ही, लेकिन यहां पे कितना जा रहा है भाई, रीस्ट्रेनिंग कॉइल के एक हिस्से में जा रहा है के आई वन, एक में जा रहा है के आई टू। अब हम लोग क्या कहते हैं कि operating coil Has to overcome, has to overcome restraining coil, restraining coil torque and spring torque, दोनों चीजों को ओवरकम करना पड़ेगा। ठीक है, अब मैं यहां पे कैसे जुगाड़ लगाता हूं देखिएगा कि ऑपरेटिंग कॉइल का जो एमएमएफ है that must be greater than MMF of restraining coil, NR by two I one और NR by two I two plus minimum MMF required to, that is N naught I pickup. Minimum MMF तो इतना ही है ना, ये जो आई पिकअप है ये स्प्रिंग के कारण आता है, ठीक है, ये स्प्रिंग के कारण आता है। तो यहां पे कंडीशन ये हो जाती है, आई नॉट जो है के mod I one minus I two, आप यहां पे ना एन नॉट को राइट हैंड साइड ले जाओ, के mod I one plus I two by two, जो टू था वो आपने करेंट्स के नीचे ले लिया, प्लस आई पिकअप। ये जो आई पिकअप है ये किसकी वजह से है बेटा, ये ड्यू टू स्प्रिंग है। ये क्या है, this is due to spring. तो दोनों के कॉइल के टर्न्स आपके अलग-अलग रहते हैं और दोनों कॉइल के टर्न्स का ये जो रेशो है इसको आप कहते हो बायस और स्लोप ऑफ डिफरेंशियल relay. ठीक है, तो इससे ना वो लिमिटेशन चली जाती है कि अगर मान लो सैचुरेशन के कारण दोनों का टर्न्स रेशो अलग-अलग हो गया तो relay ऑपरेट कर जाएगा, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, हमारे पास प्रॉब्लम क्या थी कि डिफरेंशियल relay may operate, may operate even without fault, even without fault if one of the CTs, if one of the CTs, ये दूसरा न्यूमेरिकल है भाई यहां से, ठीक है, डिफरेंशियल relay वाला जो है सेकंड न्यूमेरिकल, अ, प्रोटेक्शन का यहीं से बनता है, right, but biased differential relay does not. Bias differential relay में ऐसा कुछ नहीं होगा। ठीक है भाई, क्लियर हुआ? ठीक है, बताओ भाई। अब जरा क्वेश्चन देखो, relay की, अ, कॉइल में आपको आईडी करंट बताना है। एक सेकेंड, एक डॉट मिसिंग है, चलो बनाना जरा इसको। आया भाई आंसर? देखो आप, इस डॉट से करंट एंटर होता है तो इस डॉट से करंट लीव करेगा, तो यहां पे क्या होगा, ये आया। इस डॉट से देखो 300 एम्पियर लीव कर रहा है तो इस डॉट से करंट एंटर करेगा। तो ये जो डिफरेंशियल relay में करंट जाएगा बेटा, ये दोनों का सम जाएगा 5 प्लस 15 बाय 4, KCL से देख लो 8.75 ए, समझ आया? 8.75। डायरेक्शंस भी देखोगे ना, क्यों भाई कुंवर, क्लियर हुआ? अगला, differential relay are use for protection of fault against, कौन से के अगेंस्ट प्रोटेक्शन करते हो बताओ, किसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन करते हैं भाई डिफरेंशियल relay से? इंटरनल फॉल्ट, बहुत बढ़िया, दोनों एंड के बीच के फॉल्ट के लिए, ठीक है। अगला, a mho relay is a, mho relay is a, ये बेसिकली पूछ रहा है मो relay के अंदर कौन सी क्वांटिटी आपकी ऑपरेटिंग है, कौन सी आपकी रिस्ट्रेनिंग है। Come on everyone, mho relay is a, क्या है मो relay?
It is a directional restrained over voltage. इसका मतलब ऑपरेटिंग क्वांटिटी डायरेक्शनल है, रीस्ट्रेनिंग क्वांटिटी ओवर वोल्टेज है। D, restraining quantity over voltage है और ऑपरेटिंग क्वांटिटी डायरेक्शनल है। नहीं, एक सेकेंड, ए आएगा, बल्कि उल्टा लिखा है ना, वोल्टेज रीस्ट्रेंड, सही बोल रहे हो, ए आएगा। हाँ, वोल्टेज रीस्ट्रेंड यानी वोल्टेज रीस्ट्रेनिंग है और ये डायरेक्शनल relay है। एक्चुअली मैं उल्टा रीड कर रहा था, रीस्ट्रेन ओवर वोल्टेज नहीं, वोल्टेज रीस्ट्रेन, वोल्टेज से रीस्ट्रेनिंग है और डायरेक्शनल इसकी ऑपरेटिंग क्वांटिटी है। अगला देखो, threshold characteristic of a plane impedance relay in a complex Z plane is a, ये पूछ रहा है कैरेक्टरिस्टिक कैसी होती है इंपिडेंस relay की in the complex Z plane, कैसी कैरेक्टरिस्टिक होती है भाई, फटाफट बोलिए। आप लोग जानते हो इंपिडेंस relay की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है। और देखो प्रोटेक्शन एक ऐसी यूनिट है बेटा जहां से थ्योरी क्वेश्चन gate में आ सकता है। Circle with a centre at origin है ना, रिएक्टेंस relay की horizontal line, impedance relay circle with centre at origin, mho relay circle passing through origin. ठीक है, तो इससे पहले आगे बढ़े मैं उन बच्चों को बता दूं जो लेट जुड़े हैं बेटा, न्यू ईयर रेजोल्यूशन में हम आपको 23% ऑफ ऑफर कर रहे हैं यूजिंग कोड ANKITESE। तो आप इस न्यू ईयर पे अगर हमारे साथ जुड़ते हैं, we will walk with you, we will work hard with you to make sure कि आपका GATE 24 और 25 का ड्रीम पूरा हो। ठीक है, तो अगर किसी को भी अभी Unacademy ज्वाइन करना है, you have a chance to get 23% off. चलो अब सबसे पहले बात करते हैं प्रोटेक्शन ऑफ ट्रांसमिशन लाइन। तो देखो जो ओवरहेड लाइन होती है इसमें फॉल्ट आने का चांस सबसे ज्यादा होता है because they are expose to the atmosphere. अब यहां पे कंडीशन क्या होती है कि जो भी सर्किट ब्रेकर फॉल्ट के नियरेस्ट है उसको सबसे पहले ऑपरेट करना है और बाकी के सर्किट ब्रेकर बाद में ऑपरेट करेंगे अगर ये नहीं ऑपरेट कर पाया। यही तो प्राइमरी और बैकअप था। अब इसके अंदर तीन मेन मेथड होते हैं। पहला होता है ओवर करंट प्रोटेक्शन। इसको कहां पे यूज करते हैं? इसको प्राइमरी प्रोटेक्शन की तरह यूज करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में, और बैकअप प्रोटेक्शन की तरह यूज करते हैं मेन लाइन में। मेन लाइन में इसको बैकअप क्यों बनाया बेटा? क्योंकि ओवर करंट प्रोटेक्शन स्लो होता है, इसके अंदर टाइम डिले होता है। तो मेन लाइन जहां आपको फास्टर प्रोटेक्शन चाहिए वहां पे प्राइमरी प्रोटेक्शन होगा डिस्टेंस relay, और बैकअप कौन सा होगा? Over current relay. Over current में दो तरह के सिस्टम होते हैं, टाइम ग्रेडेड और करंट ग्रेडेड, अभी समझाऊंगा। डिस्टेंस प्रोटेक्शन ये कहां पे यूज होता है बेटा? As a primary protection for main line. कहां पे यूज होता है? As a primary protection for main line.
ठीक है। और तीसरा कौन सा होता है आपका? तीसरा होता है पायलट वायर प्रोटेक्शन। ये बेसिकली ना डिफरेंशियल relay है। ये जो पायलट वायर प्रोटेक्शन है, it is nothing but a differential relay. ये बहुत छोटी लाइंस के लिए यूज किया जाता है जिनकी लेंथ कुछ ही किलोमीटर होती है। अब देखो non directional time graded system, इसमें हम लोग क्या कहते हैं, यूज्ड इन रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन। कहां पे यूज करते हैं? रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन। ये मैंने आपको आज शुरू में भी बताया था, relay near to source, relay near to source has maximum operating time while operating time decreases as we move from source to load. Operating time आपका ना सोर्स से लोड जाते हुए बेटा घटते जाएगा, 1.8, 0.8 और 0.3, 1.8, 0.8 और 0.3, इस टाइप से आपका ऑपरेटिंग टाइम घटते जाएगा। तो इससे क्या होगा, जो relay फॉल्ट के सबसे करीब है that will act as a primary protection और पीछे वाले relay will act as a backup protection. तो जैसे देखो यहां पे 0.3 है, 0.8 है, 1.8 है, अगर यहां पे फॉल्ट आया तो दिस विल ऑपरेट फर्स्ट। मैंने बताया था ना आज, for F1 this operates first, याद आ रहा है कि भूल गए हो? फिर देखो अगर F2 यहां पे फॉल्ट आया बेटा F2, तो ये relay अगर R3 है, ये R2 है, ये R1 है, तो बेटा यहां पे इस केस में fault current does not reach R3। अगर फॉल्ट करंट R3 तक पहुंचेगा ही नहीं तो R3 को फॉल्ट के बारे में पता भी नहीं चलेगा। R3 को क्या पता कि फॉल्ट हुआ है, तो इसीलिए दिस ऑपरेट्स फर्स्ट। चमका लॉजिक क्या है यहां पे, ऑपरेट्स फर्स्ट फॉर F2।
है ना। अब ऐसे ही अगर यहां पे R1 के पास फॉल्ट आएगा तो R1 वाला पहले ऑपरेट करेगा, तब R2 R3 को खबर ही नहीं होगी फॉल्ट की। लेकिन पता है इसीलिए ये स्लो है क्योंकि देखो आपने डीले दे रखा है ना, बैकअप relay का जो टाइम है आपका, है? देखो जो आपका बैकअप relay का टाइम है, time of backup relay is equal to time of primary plus some lag, plus कुछ लैग है, ठीक है, प्राइमरी का टाइम प्लस कुछ आपका लैग है। तो इस तरह से जो आप लैग देते जा रहे हो, जो आप डिले देते जा रहे हो, इट बिकम स्लोअर, ठीक है। अब यहां पे ये जो एरो आपने दिखाए हैं बोथ साइडेड एरो, ये बोथ साइडेड एरो क्या बताते हैं, that it is a non directional relay, यानी करंट अगर पिकअप वैल्यू से हाई हुआ तो ये ऑपरेट कर जाएगा, इसको फर्क नहीं पड़ता कि करंट किस पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रहा है। बात समझ रहे हो, इसको करंट की डायरेक्शन से फर्क नहीं पड़ता। बाकी यहां पे वही चीज बताइए जो मैंने अभी आपको लिखवाई है। अब टाइम ग्रेडेड सिस्टम के क्या-क्या ड्रॉबैक हैं बेटा, ये रिंग मेन या इंटरकनेक्टेड लाइन यानी जहां पैरेलल लाइन होती है वहां पे सूटेबल नहीं होता। ये लॉन्ग डिस्टेंस लाइन और मेन लाइन के लिए भी सूटेबल नहीं होता क्योंकि वहां पे आपको फास्टर प्रोटेक्शन चाहिए और ये क्या देगा, स्लो देगा। तो ऐसे सिचुएशन में कौन सा यूज करते हो, ये टाइम ग्रेडेड सिस्टम में you use a IDMT relay. Time graded के अंदर कौन सा ओवर करंट relay होता है आपका, आईडीएमटी relay. बिंदु बेटा कल मैंने टाइमिंग बताई तो थी, कल भी आपकी क्लास साढ़े नौ ही होगी। करंट ग्रेडेड, करंट ग्रेडेड में क्या होता है, we use a high set over current relay. अब इसके अंदर क्या होता है कि प्री डिफाइंड एक सेटिंग होती है कि कितने करंट के ऊपर ये ऑपरेट करेगा, जो इसका पिकअप पॉइंट है। अब जैसे जैसे फॉल्ट पॉइंट, जैसे जैसे फॉल्ट पॉइंट आपका सोर्स के करीब आएगा, इंपिडेंस कम होगा। सोर्स से लेके फॉल्ट तक का, अगर फॉल्ट सोर्स के पास हो रहा है तो इंपिडेंस कम है, फॉल्ट सोर्स से दूर हो रहा है तो इंपिडेंस ज्यादा है, ठीक है। फॉल्ट अगर सोर्स के पास है तो इंपिडेंस कम, फॉल्ट अगर सोर्स से दूर है तो इंपिडेंस ज्यादा। तो फॉल्ट बेटा जब सोर्स के पास होगा तो इंपिडेंस कम होगी, माने कि करंट ज्यादा होगा। फॉल्ट जब सोर्स से दूर होगा इंपिडेंस ज्यादा होगी, माने कि करंट कम होगा। यानी आप ये कह सकते हो for fault near the source fault current is higher, for fault away from the source fault current is lower. इसीलिए जो relay सोर्स के पास लगते हैं उनका पिकअप करंट ज्यादा रखा जाता है और जो relay सोर्स से दूर लगते हैं उनका पिकअप करंट कम रखा जाता है। तो करंट ग्रेडिंग में हम क्या करते हैं, पिकअप करंट को रिड्यूस करते हैं as we move from the source to the लोड। तो देखो ये सोर्स आया, सोर्स से लोड जब आप जा रहे हो तो आपका पिकअप करंट रिड्यूस कर रहे हो। समझ आया करंट ग्रेडिंग? बताओ भाई, लॉजिक क्लियर हुआ इसका? एक टाइम ग्रेडिंग है जहां ऑपरेटिंग टाइम कम करते हो सोर्स से लोड जाते हुए, एक करंट ग्रेडिंग है जहां सोर्स से लोड जाते हुए आप पिकअप करंट को कम करते जा रहे हो। ठीक है जी। अब प्रोटेक्शन ऑफ पैरेलल फीडर, जब पैरेलल ट्रांसमिशन लाइन होती है बेटा तब वहां पे आपको डायरेक्शनल relay लगाना पड़ता है। अब आप ये समझिएगा डायरेक्शनल relay लगाते कैसे हैं, समझे? पहले ये चीज समझनी है। तो देखो जहां पे सोर्स होगा, सोर्स हमेशा ही करंट डिलीवर करेगा, चाहे फॉल्ट आए चाहे ना आए। तो सोर्स पे कभी भी डायरेक्शनल relay की जरूरत नहीं पड़ती है। सोर्स पे हमेशा क्या लगाना होता है? नॉन डायरेक्शनल relay. क्या लगाते हो हमेशा? नॉन डायरेक्शनल relay. आपको डायरेक्शनल relay की जरूरत कहां पे पड़ती है? जहां पे करंट रिवर्स हो सके। और करंट कहां पे रिवर्स होगा ये कैसे मालूम चलेगा? आपको फॉल्ट कंसीडर करना पड़ेगा। तो देखो मैं आपको दिखाता हूं, ठीक है, मैं अपने से आपको बना के दिखाता हूं, ज्यादा अच्छे से आपको समझ आएगा, ध्यान दीजिएगा। <clears throat> एक सिस्टम ड्रॉ करता हूं, ठीक है, थोड़ा ध्यान देना भाई, इंपॉर्टेंट है। गेट में पूछा जा सकता है कि कहां पे डायरेक्शनल लगाना है, कहां पे नॉन डायरेक्शनल, तो मेथड समझो, ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन ही है, कोई न्यूमेरिकल नहीं है, ठीक है। जैसे देखो ऐसे दो पैरेलल वायर्स हैं जो कि करंट लेके जा रही हैं, किसमें? लोड में। ये देखो ये लोड लगा हुआ है, यहां पे आपका एक सोर्स लगा है, ठीक है भाई। अब यहां पे ना आपके पास बेटा चार relay हैं। आपको मेरी बात में क्या समझना है, यहां पे ये समझना है कि आप कैसे जज करते हैं कि कहां पे डायरेक्शनल लगे, कहां पे नॉन डायरेक्शनल, ठीक। तो सबसे पहली चीज तो बेटा कि सोर्स के पास हमेशा नॉन डायरेक्शनल होगा, क्योंकि source will always deliver the current. इतनी बात क्लियर, ठीक है। सबसे पहली चीज आपने क्या समझी? Place non directional relay, important चीज है, ध्यान दीजिए, नियर टू सोर्स।
अब आप यहां पे क्या देखिए कि नॉर्मल कंडीशन में करंट कैसे जाता है। पहले ना मैं ये वाला कॉपी कर लेता हूं डायग्राम, ठीक है। हाँ जी, अब आप यहां पे क्या समझिए कि करंट कैसे जाता है। करंट कैसे जाएगा, बेसिकली दोनों वायर से सोर्स से लोड की ओर जाएगा, और क्या होगा करंट में, यही होगा ना। ये लो जी, करंट ऐसे जा रहा है राइट, ठीक है, सभी से राइट जा रहा है, इतनी बात क्लियर है ना, सोर्स से लोड जा रहा है करंट। अब आप क्या करिए, अब आप फॉल्ट कीजिए। अब जब बेटा आप फॉल्ट करते हो, सबसे पहले मान लो आपने यहां पे लिया, फॉल्ट में आपका ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि सारा करंट फॉल्ट में जाना चाहिए। सारा करंट अगर फॉल्ट में भेजोगे तो देखो इधर से तो डायरेक्ट चला गया ऐसे, ठीक है, एक तो रास्ता ये बन गया, एक रास्ता और कैसे बनेगा ऐसे। अब आप यहां पे देखें कि आर थ्री का करंट तो वैसे ही राइट में ही जा रहा है, आर वन का भी राइट में जा रहा है, आर फोर से भी राइट में जा रहा है, लेकिन are to से पहले करंट राइट जा रहा था, अब कैसे जा रहा है, लेफ्ट। तो are to पे करंट रिवर्स हो गया, तो जहां पे करंट रिवर्स हुआ बेटा वहां पे आपको डायरेक्शनल relay लगाना है। तो डायरेक्शनल relay फॉल्ट की डायरेक्शन में, रिवर्स करंट की डायरेक्शन में, यानी जिस डायरेक्शन में फॉल्ट करंट बहता है। अब ऐसे ही देखो अगली बार क्या करो, अगली बार यहां पे फॉल्ट कर दो आर थ्री are four के बीच में। अब करंट के पास एक तो सीधा रास्ता रहेगा ऐसे, एक करंट ऐसे जाएगा, ऐसे घूम के फिर ऐसे आएगा। अब आर फोर पे करंट रिवर्स हो गया क्योंकि राइट जाना चाहिए था, लेफ्ट जा रहा है, तो यहां पे डायरेक्शनल are to पे तो लगा ही चुके थे, ठीक है। तो इसीलिए हमें डायरेक्शनल relay की लोकेशन जब भी चाहिए हम क्या करते हैं, हमेशा हम क्या करते हैं, consider a fault, consider a fault and check for relays, check for relays where, where current reverses.
ठीक है, जहां पे आपका करंट रिवर्स हो रहा है। अब यहां पे देखो एक चीज और हम लोग ध्यान रखते हैं। अब चमक गया भाई सबको, डायरेक्शनल relay कैसे पता चलेगा? Time of operation of relay near source is more than relays near load. Load वालों से ज्यादा होता है इनका, ठीक है। और ये direction, direction indicates direction of fault current. अब पता है यहां पे एक खासियत क्या होती है बेटा, कि ये relay तब तक नहीं चलेगा जब तक करंट एरो की डायरेक्शन में ना हो। ये जो एरो आपने बनाया ना, जब तक करंट इस डायरेक्शन में ना हो तब तक relay ऑपरेट नहीं करेगा। Relay does not operate until current is in arrow direction. चमका डायरेक्शनल relay का फंडा बताओ, ठीक है। तो जिस भी relay में इस डायरेक्शन में करंट नहीं होगा वो ऑपरेट नहीं कर सकता। अब unit and non unit protection scheme. Unit protection का मतलब होता है कि जब आप एक पर्टिकुलर रीजन को प्रोटेक्ट करते हो, यानी कि relay उस रीजन के बाहर आने वाले फॉल्ट्स के लिए चलेगा ही नहीं, तो ऐसी प्रोटेक्शन स्कीम को हम लोग क्या बोलते हैं? Unit protection scheme. जैसे डिफरेंशियल relay है वो दोनों एंड के बीच के फॉल्ट के लिए सिर्फ ऑपरेट करता है, तो differential relay will be called as a unit protection scheme because it will not operate for faults outside that particular region. Non unit protection scheme का मतलब क्या होता है कि कोई भी relay अपने रीजन के लिए तो प्राइमरी प्रोटेक्शन का काम करता है, बट आगे पीछे वाले रीजन्स के लिए it will act as a backup protection, that is called as your non unit protection scheme. ठीक है। अब डिस्टेंस प्रोटेक्शन, तो हमने क्या बताया डिस्टेंस प्रोटेक्शन कहां पे यूज होता है बेटा? जिन लाइंस में फास्टर प्रोटेक्शन की जरूरत होती है, जहां पे टाइम लैग नहीं दे सकते, वहां पे आप डिस्टेंस प्रोटेक्शन देते हो। बिंदु बेटा, सोर्स वाले relay का अगर टाइम कम रखोगे तो सिस्टम में कहीं भी फॉल्ट आए सबसे पहले सोर्स वाला relay ही ऑपरेट करेगा। मान लो आपके घर में शॉर्ट सर्किटिंग हो गई तो जनरेटर बंद हो जाएगा, इससे क्या होगा, आजू बाजू वाले सबके घर की लाइट चली जाएगी। अब ये तो दिक्कत वाली बात हो गई ना।
तो टाइम ज्यादा रखने का मतलब है कि लास्ट चांस है हमारे पास, लास्ट रिजॉर्ट है कि आपका जो relay सोर्स वाला है वो ट्रिप करे, ताकि आगे कहीं भी फॉल्ट हुआ, अगर कोई भी relay फॉल्ट क्लियर ना कर पाए तब मजबूरन सोर्स को डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, डिस्टेंस relay का मैंने बताया था ये V by I मेजर करता है relay के लोकेशन पे, और अगर ये ratio of V by I is less than the relay setting impedance then the relay will operate. अब यहां पे देखो थ्री जोन डिस्टेंस प्रोटेक्शन होता है। थ्री जोन का मतलब होता है जोन वन के अंदर कोई भी relay as a primary protection act करता है, यानी एक relay एक रीजन के लिए तो प्राइमरी का काम करेगा और बाकी ये दो जोन्स के लिए बैकअप का काम करता है। तो अपने क्षेत्र की रक्षा करेगा, अपने एरिया की रक्षा करेगा और बाकी दो एरियाज में एज अ बैकअप काम करेगा, उनकी भी प्रोटेक्शन करता है। तो इसके अंदर आपको क्या पता होना चाहिए, देखो कि यहां पे relay A protects 80% of section A B, ठीक है, 80% of section A B in zone one. Sir 100% क्यों नहीं करता? क्योंकि बेटा 100% तक जाते जाते एक्यूरेसी लो हो जाती है, यानी चांसेस हैं कि relay गलत ऑपरेट कर जाए। ठीक है, अब जोन टू के अंदर, जोन टू माने जहां ये बैकअप का काम करता है, वहां ये एबी का 20% हिस्सा प्रोटेक्ट करता है और अगली लाइन का 50% हिस्सा, ठीक है, अगली टाइम अगली लाइन का 50% हिस्सा, इसमें टाइम डिले होगा क्योंकि बैकअप है ना, इसमें क्या होगा, टाइम डिले होगा। लॉजिक समझ रहे हो, because it is acting as a backup. Zone three के अंदर ये सीडी का बचा हुआ 50% हिस्सा प्रोटेक्ट करेगा और उससे भी अगली लाइन का 10 से 15% हिस्सा। तो तीन जोन हुए, पहले जोन में खुद के रीजन का 80%, दूसरे जोन में अपने रीजन का बचा हुआ 20% और अगली लाइन का 50, जोन थ्री में अगली लाइन का बचा हुआ 50 और थर्ड लाइन का 10 से 15%, 10 से 15%। The steps in changing, steps in distance protection can be obtained by changing the tap on auxiliary transformer. यानी कि वोल्टेज के अंदर अगर आप टैप चेंजिंग करोगे तो उससे भी आप क्या कर सकते हो, आप वहां पे डिस्टेंस प्रोटेक्शन के अंदर relay सेटिंग चेंज कर सकते हो। Switching resistance in the relay restraint circuit, relay का जो रिस्ट्रेनिंग कॉइल है वहां पे रेजिस्टेंस चेंज कर सकते हो, या फिर आप जोन टू और जोन थ्री के लिए मेजरिंग एलिमेंट ही बदल दो, यानी जोन टू और जोन थ्री के लिए relay सेटिंग इंपिडेंस ही आप चेंज कर दो। यहां पे क्या क्या यूज हो सकता है, impedance relay, reactance relay and mho relay. जरा ये क्वेश्चन देखो, फटाफट से आंसर करो। चलो भाई, कम ऑन एवरीवन।
क्या आना चाहिए? आंसर विल बी बी। पहली लाइन का 80%, अगले में 50% ऑफ द सेकेंड लाइन और 20% ऑफ द थर्ड लाइन। ठीक है विनायक भाई, थोड़ी देर में सर्वर वगैरह सब सही हो जाएगा, थोड़ा सा वेट कर लो। ठीक है, अगला देखो, अगला देखो। Consider the protection system shown in the figure below. The circuit breakers 1 to 7 are identical, a single line, but circuit breaker 4 fails to operate. ये 4 वाला नहीं चल पा रहा। ठीक है, अब बाकी के सर्किट ब्रेकर्स का सही सीक्वेंस क्या होगा बताइए। बेसिक लॉजिक ध्यान में रखिए भाई कि breaker nearest to fault, nearest to fault must operate first and breaker away from fault operates later. ठीक है, breaker away from fault operates later. बताओ क्या आएगा? तो आंसर शुड बी सी, क्योंकि देखो 5, 6 और 7 फॉल्ट के करीब हैं, ये पहले ऑपरेट करेंगे, 3, 1 और 2 दूर हैं तो दे विल ऑपरेट लेटर। ठीक है, अगला देखिए जरा। Consider the problem of relay coordination for distance relay R1 and R2 on adjacent lines of a transmission system shown in the figure. The zone 1 and zone 2 settings of both the relay are indicated on the diagram. Which of the following indicates the correct setting for zone 2 relay R1 and R2? तो देखो R2 का ये जोन 1 है, R2 का ये जोन 2 है, R1 का ये जोन 1 है, R1 का ये जोन 2 है। बताओ क्या आएगा? ये दोनों के जोन 2 का टाइम कंपेयर करा रहा है, दोनों के जोन 2 का, R1 का भी जोन 2 और R2 का भी जोन 2। बताइए, कम ऑन एवरीवन, फटाफट से आंसर दीजिए भाई।
The answer should be C, क्योंकि देखो इसका लॉजिक क्या है, जोन टू में दोनों ही अपने अपने जोन टू के लिए बैकअप है, प्राइमरी तो नहीं है ना, इसीलिए दोनों का टाइम इक्वल ही होगा। अगर हाँ ये बोलता जोन वन are to का और जोन टू आर वन का, तो आर वन बैकअप होता, are to primary होता, तो कौन सा आंसर आता? ये वाला आता, ए वाला। अगर ये बोलता are to का जोन वन और आर वन का जोन टू, तो आर वन जो है बैकअप का काम करता, are to primary का। लेकिन ये दोनों के जोन टू को कंपेयर करा रहा है, यानी ये यहां पे पूछ रहा है T Z two R two, देखो जोन टू जो है ना are to का वो ये है और जोन टू आर वन का ये है, तो दोनों अपने अपने जोन टू में तो बैकअप का काम करेंगे, तो दोनों का ऑपरेटिंग टाइम सेम होना चाहिए। लॉजिक क्लियर हुआ? अब दोनों ही तो बैकअप हैं जोन टू के अंदर, लेकिन अगर are to का जोन वन देखते और आर वन का जोन टू देखते तो are to तो प्राइमरी का काम करता, वहां पे इसका ऑपरेटिंग टाइम कम होना चाहिए था, समझे? तो zone two is backup for both the relays. अब आते हैं pilot relaying scheme. Pilot relaying scheme क्या होता है बेटा? This is a differential relay. अब लेकिन यहां पे खासियत क्या है, डिफरेंशियल relay में आप क्या करते हो, दोनों एंड की क्वांटिटीज को सब्ट्रैक्ट करके चेक करते हो। अगर दोनों इक्वल हैं तो बढ़िया है, और दोनों अनइक्वल हैं माने कि कोई फॉल्ट है। लेकिन बेटा ट्रांसमिशन लाइन इतनी लंबी होती है, उसके दोनों एंड के बीच में हम कोई relay थोड़ी ना लटका सकते हैं। ट्रांसमिशन लाइन अगर 10 किलोमीटर की भी लोगे तो 10 किलोमीटर लंबा relay तो नहीं बना सकते। इसके लिए क्या करना पड़ता है, ट्रांसमिशन लाइन के एक एंड पे जो वैल्यूज हमारे पास हैं, जो डेटा हमारे पास है, उसे हमें सेंड करना पड़ेगा दूसरे एंड पे। वहां पे हम दोनों क्वांटिटीज को कंपेयर करेंगे and by comparing them we will understand if there is a fault और if there is no fault. अब ये सेंड कैसे करोगे क्वांटिटी? जब भी कोई वैल्यू आपको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट सेंड करनी होती है, ट्रांसमिट करनी होती है, you need a medium, you need a connecting channel. That connecting channel here is called as a pilot. तो पायलट का मतलब क्या है? The connecting channel between the two ends, जिसके ऊपर आप कोई वैल्यू ट्रांसमिट करेंगे। अब इसमें पहली स्कीम होती है ट्रांसले स्कीम। ट्रांसले स्कीम के अंदर क्या होता है, यहां पे आपके पास पायलट वायर्स होती हैं, जिन वायर्स के ऊपर आप वैल्यू को ट्रांसमिट करते हो from one end to the other. इसीलिए तो हमने बोला बहुत लंबी लाइन में ये यूज नहीं हो सकता, क्योंकि यहां पे आपको दो वायर्स का यूज करना पड़ेगा बेटा, दो वायर्स का, और इन वायर्स की लेंथ उतनी होगी जितनी ट्रांसमिशन लाइन की लेंथ है, तो ये एक्स्ट्रा इंफ्रास्ट्रक्चर आएगा।
अब आपने देखो दोनों तरफ क्या लगा रखा है, दोनों एंड पे आपने लगा रखा है इंडक्शन डिस्क relay. तो देखो इसके अंदर एक्चुअली होता क्या है, इसके अंदर फंडा ये होता है कि पायलट वायर जो होती है ना, दोनों तरफ के करंट का डिफरेंस कैरी करती है, carries difference of two currents, और इनका जो करंट होता है वो जाता है सीरीज मैग्नेट में। किसमें जाता है? सीरीज मैग्नेट में। तो यहां पे this magnet carries pilot wire current. तो बेटा अगर पायलट वायर में कोई करंट है, माने कि दोनों तरफ करंट अनइक्वल है, तो उससे सीरीज मैग्नेट एक्साइट होगा। शंट मैग्नेट ऑलरेडी एक्साइटेड रहता है, माने शंट मैग्नेट तो मैग्नेटिक फील्ड बना ही रहा है, लेकिन सीरीज मैग्नेट तब बनाएगा जब पायलट वायर में करंट होगा, और पायलट वायर में करंट तब होगा जब दोनों एंड पे करंट अनइक्वल होंगे, दोनों एंड पे करंट अलग-अलग होगा, तो तब सीरीज मैग्नेट भी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा। और अगर सीरीज मैग्नेट ने भी मैग्नेटिक फील्ड बना दी तो बीच में ये जो डिस्क है ये रोटेट करेगी, यानी relay ऑपरेट कर जाएगा और लाइन दोनों तरफ से आपकी डिस्कनेक्ट हो जाएगी, लाइन दोनों तरफ से आपकी डिस्कनेक्ट हो जाएगी। ठीक है, तो यहां पे यही लिखा है, द अपर मैग्नेट यानी shunt magnet carries a summation winding, यानी ये तीनों फेजेस के करंट का सम कैरी करता है। नॉर्मल कंडीशन में पायलट वायर में कोई करंट नहीं होता, जिस कारण से आपका लोअर मैग्नेट या सीरीज मैग्नेट में कोई करंट नहीं होता और कोई टॉर्क भी नहीं बनता है। लेकिन जब कभी फॉल्ट आता है, दोनों एंड पे करंट अलग-अलग होता है, तब सीरीज मैग्नेट में करंट फ्लो करता है, जिससे डिस्क पे टॉर्क लगता है, डिस्क रोटेट करती है और दोनों तरफ के relay डिस्कनेक्ट कर देते हैं। अगला होता है कैरियर करंट प्रोटेक्शन। हम ये कहते हैं हम अलग से वायर क्यों लगाएं, अगर हमें डेटा ट्रांसमिट करना है तो हम ट्रांसमिशन लाइन पे ही क्यों ना कर दें। अब आप कहोगे सर ट्रांसमिशन लाइन पे ही करोगे तो ये डेटा जो है आपके मेन करंट के साथ मिक्स हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है, लेकिन मैं डेटा को अलग कर सकता हूं अगर डेटा की फ्रीक्वेंसी अलग है, यानी कि मैं डेटा को भेजूंगा ट्रांसमिशन लाइन पे ही, लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी मैं हाई रखूंगा और वहीं जो मेरी पावर फ्लो कर रही है ट्रांसमिशन लाइन में उसकी फ्रीक्वेंसी मात्र है 50 हर्ट्ज। ठीक है, उसमें फ्रीक्वेंसी है मात्र 50 हर्ट्ज और वहीं जो डेटा ट्रांसमिट हो रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी है आपकी किलो हर्ट्ज और मेगा हर्ट्ज के अंदर। तो रिसीविंग एंड पे आप क्या कर सकते हो, फिल्टर लगा के इस सिग्नल को अलग कर सकते हो। तो इसको पता है क्या बोलते हैं, इसको यह भी बोलते हैं कि पावर लाइन कम्युनिकेशन, पीएलसी के नाम से भी जाना जाता है।
अब देखो यहां पे क्या है, ये relay लगा हुआ है आपका, ये कपलिंग कैपेसिटर, ये लाइन ट्रैप, ये सर्किट ब्रेकर, ये करंट ट्रांसफार्मर, करंट ट्रांसफार्मर। तो relay में आप कौन-कौन सा सिग्नल फीड कर रहे हो, वोल्टेज और current, using the current transformer. ये लाइन ट्रैप, ये कपलिंग कैपेसिटर, बीच में ये है आपकी पावर लाइन। अब की बार आपने कोई अलग से लाइन नहीं डाली है, आप पावर लाइन पे ही सिग्नल भेज रहे हो। फिर एक कैपेसिटर, एक इंडक्टर, ये बेसिकली जो कैपेसिटर और इंडक्टर का कॉम्बिनेशन है, this acts as a filter. कैसे काम करता है? फिल्टर, ठीक है। अब देखो यहां पे अलग-अलग पार्ट्स का पर्पस क्या है। तो ये जो फिल्टर है ये फिल्टर आउट करता है हाई फ्रीक्वेंसी कैरियर सिग्नल जो कि इंफॉर्मेशन लेके आया है, ठीक है। जो सिग्नल आपका इंफॉर्मेशन लेके आया है ये उस सिग्नल को फिल्टर आउट कर लेगा, ठीक है जी। फिर कपलिंग कैपेसिटर, कपलिंग कैपेसिटर का काम होता है सिग्नल को इंजेक्ट करना, inject and extract signal from power line. Signal को पावर लाइन में भेजना और निकालना, ये दोनों ही किसका काम है? कपलिंग कैपेसिटर का। लाइन ट्रैप का काम क्या होता है? It provides high impedance to high frequency signal to restrict, to restrict signal within protection zone. आप ये कभी नहीं चाहते कि जितने एरिया को आप प्रोटेक्ट कर रहे हो ना, ये सिग्नल उसके बाहर जाए, तो ये उसको हाई इंपिडेंस दे देता है ताकि वो सिग्नल और आगे ना जा पाए, वो सिग्नल वहीं तक रिस्ट्रिक्ट हो जाए। तो आपको जो है ना इन सब का वर्किंग पता होना चाहिए, मतलब इनका पर्पस पता होना चाहिए। एक नंबर का क्वेश्चन यहां से पूछा जा सकता है, ठीक है। और यहां पे पता है क्या होता है, यहां पे हम लोग क्या करते हैं, वी कंपेयर, वैसे लिखा ही है देखो ये वाला जो स्टेटमेंट है कि यहां पे जैसे पायलट वायर वाले में क्या कर रहे थे ना, ट्रांसले स्कीम में आप दोनों छोर का करंट कंपेयर कर रहे थे, यहां करंट आप कंपेयर नहीं कर रहे हो, करंट का एंगल कंपेयर कर रहे हो। आप कह रहे हो अगर करंट के अंदर, करंट के अंदर लार्ज फेज शिफ्ट आया तो यानी कि कोई फॉल्ट है, और करंट के अंदर अगर छोटा मोटा फेज शिफ्ट आया तो कोई फॉल्ट नहीं है। अगला आते हैं बेटा ऑल्टरनेटर प्रोटेक्शन में। पहला होता है फील्ड ग्राउंड फॉल्ट। तो ये देखिए Field winding of alternator, आपको पता है field winding of alternator is ungrounded, है ना, अनग्राउंडेड रहती है and is excited by DC. तो बेटा यहां पे क्या होता है ना, if there is ground fault, अगर कहीं पे ग्राउंड फॉल्ट आ गया इन फील्ड वाइंडिंग, यानी फील्ड वाइंडिंग कहीं से ग्राउंडेड हो गई, तो क्या होगा, total DC voltage appears across rest of turns. जो पार्ट ग्राउंड हो गया ना वो बाईपास हो जाएगा, बाकी पार्ट के अक्रॉस टोटल वोल्टेज आ जाएगी। अब इससे क्या हुआ, स्ट्रेस इंक्रीजेस, बाकी के टर्न्स पे स्ट्रेस बढ़ेगा, chance of second, chance of second ground fault increases. तो यहां पे सेकंड ग्राउंड फॉल्ट भी आ सकता है, क्योंकि देखो अगर बाकियों पे वोल्टेज बढ़ गया वहां पे डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन आ जाएगा, और अगर डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन आ गया तो बाकी के टर्न्स भी ग्राउंड हो सकते हैं, ठीक है। और बिंदु क्या कह रहे हो बेटा, लॉन्ग लाइन में नहीं, कैरियर स्कीम भी लॉन्ग लाइन में यूज नहीं होता, ये दोनों स्कीम कुछ ही डिस्टेंस के लिए यूज होते हैं, क्योंकि कैरियर सिग्नल जो आप पावर लाइन में भेज रहे हो ना वो धीरे धीरे डैम्प होता चला जाएगा, तो वैसे भी लंबे डिस्टेंस तक भेजोगे तो बर्बाद हो जाएगा, ठीक है जी। तो यहां पे सेकंड ग्राउंड फॉल्ट के चांस बढ़ते हैं। और क्या नुकसान होता है, फ्लक्स आपका नॉन यूनिफॉर्म हो जाता है, जिससे कि वाइब्रेशन बढ़ जाती है, ठीक है, क्योंकि वोल्टेज नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो रही है ना, फ्लक्स अब अच्छा नहीं बनेगा। अब इसके लिए देखो हम क्या करते हैं, यहां पे हम एक हाई रेजिस्टेंस लगाते हैं फील्ड वाइंडिंग से, और यहां पे एक अलार्म लगाते हैं। तो मान लो जैसे कि कभी यहां पे ग्राउंड फॉल्ट आया, मान लो, ठीक है, ये आपका ग्राउंड फॉल्ट आया, तो अब आप ये देखिएगा, ये एक रास्ता बन गया ना करंट फ्लो का, ग्राउंड से ग्राउंड, यहां पे करंट फ्लो करेगा तो अलार्म बज जाएगा भाई, अलार्म से जब करंट जाएगा तो इससे ऑपरेटर अलर्ट हो जाता है। ये ना, ये वाला जो फॉल्ट है ये इतना खतरनाक नहीं होता कि जनरेटर को डिस्कनेक्ट कर दो, आप बस ऑपरेटर को अलर्ट कर दो कि भैया फील्ड ग्राउंड फॉल्ट आया है, ताकि जब जनरेटर मेंटेनेंस में जाए तब वो इस फॉल्ट को सही कर दे। अगर कहीं पे इंसुलेशन डैमेज हुआ है तो उस इंसुलेशन को रिप्लेस कर दे। समझ आया?
ठीक है, तो ये वाला मैंने पूरा लिख भी दिया है आप लोग के लिए कि अगर single rotor to earth fault आता है तो वहां पे बाकी के टर्न्स पे स्ट्रेस बढ़ जाता है, जिससे कि आपका बाकी के टर्न्स में एक और ग्राउंड फॉल्ट आ सकता है, और स्टेटर के करंट में इंबैलेंस के कारण आपका फ्लक्स भी, आपका फ्लक्स भी इंबैलेंस हो जाता है, और फ्लक्स इंबैलेंस होने के कारण आपका वाइब्रेशन बन सकता है। ठीक है, अब आता है अनबैलेंस लोडिंग। एक सेकंड रुकना। हाँ, अनबैलेंस लोडिंग। अनबैलेंस लोडिंग में क्या होता है बेटा, आपका अनबैलेंस सिस्टम के अंदर you have positive sequence, negative sequence and zero sequence. तो जब स्टेटर पे नेगेटिव सीक्वेंस करंट फ्लो करता है तो इससे एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनती है which rotates in the direction opposite to the rotor. अब रोटर से अगर उल्टा घूमेगी तो रोटर के रेस्पेक्ट में रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगी, at twice the synchronous speed. जो रिलेटिव स्पीड होगी वो क्या हो जाएगी, डबल द सिंक्रोनस स्पीड। ऐसे सोचो रोटर क्लॉकवाइज घूम रहा है एनएस से, मैग्नेटिक फील्ड एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है एनएस से, तो रिलेटिव स्पीड क्या हो गई, टू एनएस। इससे क्या होगा, रोटर के अंदर करंट इंड्यूस होगा जिसकी फ्रीक्वेंसी होगी टू एफ, और इससे रोटर आपका ओवरहीट हो सकता है। अगर आप इससे बचना चाहते हो तो आप क्या कीजिए, आप नेगेटिव सीक्वेंस करंट को मिनिमाइज कीजिए। नहीं सकते तो हम relay कैसा लगाते हैं ये देखिएगा, हम यहां पे लगाते हैं एक नेगेटिव सीक्वेंस फिल्टर। क्या लगाते हैं, नेगेटिव सीक्वेंस फिल्टर। ये क्या करता है ना, it filters out the negative sequence current. ये क्या करेगा, it filters out negative sequence current. तो अगर नेगेटिव सीक्वेंस करंट बेटा, अगर negative sequence current pickup current से ज्यादा हुआ, in such a case relay operates and disconnects alternator. ठीक है, वरना रोटर ओवरहीट हो जाएगा, डैमेज हो सकता है। तो यहां पे डैमेज के चांसेस होते हैं, तो जब जब आपके डैमेज के चांसेस होते हैं तब तब आपको ऑल्टरनेटर को बंद करना पड़ता है, डिस्कनेक्ट करना पड़ता है। ठीक है, अगला होता है लॉस ऑफ एक्साइटेशन। मान लो किसी कारण से फील्ड वाइंडिंग का डीसी एक्साइटेशन खत्म हो गया, तो इससे क्या होता है, इससे हो जाता है PE reduce, accelerating power positive, तो स्विंग इक्वेशन के अनुसार एक्सेलरेशन पॉजिटिव, तो रोटर स्पीड अप कर जाता है और ये एक इंडक्शन जनरेटर की तरह काम करता है। कल मैंने आपको ऐसा ही एक क्वेश्चन भी कराया था, जब ये इंडक्शन जनरेटर की तरह काम करता है मेरे बच्चों, तब ये एक मैग्नेटाइजिंग करंट भी ड्रॉ करता है। ठीक है, मैग्नेटाइजिंग करंट भी ड्रॉ करता है, जिससे कि स्टेटर आपका हीट करता है, जिससे कि स्टेटर आपका हीट होने लग जाता है।
अब ये जो सेलिएंट पोल जनरेटर होते हैं उसके अंदर तो फिर भी हम कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं इस चीज से बच सकते हैं क्योंकि वहाँ डैम्पर वाइंडिंग होती है। लेकिन सेलिएंट पोल में भी आप ये सोचो, जब आपका NR is greater than NS हो जाएगा, रोटर स्पीड अप हो गया ना, एनआर ग्रेटर देन एनएस, तो डैम्पर वाइंडिंग में करंट बनेगा। डैम्पर वाइंडिंग में जब करंट बनेगा तो डैम्पर वाइंडिंग गर्म होने लगेगी। और वहीं सिलेंड्रिकल रोटर में रोटर के अंदर करंट बनेगा, रोटर सॉलिड स्टील का होता है ना, रोटर के अंदर एडी करंट आने लगेंगे। दोबारा समझो, जब बेटा रोटर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एक रिलेटिव स्पीड आ गई तो इससे रोटर में क्या होने लगेगा, करंट इंड्यूस। सेलिएंट पोल में कहां पे होगा, डैम्पर वाइंडिंग में। सिलेंड्रिकल रोटर में कहां पे होगा, प्रॉपर जो आपका रोटर का सॉलिड स्ट्रक्चर है, इससे रोटर भी गर्म होगा और स्टेटर मैग्नेटाइजिंग करंट खींचेगा, इससे स्टेटर भी गर्म होगा। आपको याद क्या रखना है यहां पे कि आप relay कौन सा यूज करते हो बंधु, you use an offset mho relay operated from AC current and voltage. ये याद रखिएगा, ऑफसेट मो relay का आप यूज करते हो और ये तब ऑपरेट करता है जब आपका एक्साइटेशन एक सर्टेन लेवल के नीचे जाता है, यानी अगर एक्साइटेशन गिरने लगेगा तो ये relay अलर्ट हो जाएगा और ये डिस्कनेक्ट कर देगा जनरेटर को। ओवरलोड प्रोटेक्शन, बेटा जब आप ओवरलोड लगाओगे जनरेटर पे तो ये हाई करंट ड्रॉ करेगा, हाई करंट ड्रॉ करेगा तो रोटर आपका, सॉरी जनरेटर की स्टेटर वाइंडिंग आपकी ओवरहीट हो जाएगी। तो यहां पे आप क्या करते हो बेटा, ओवर करंट relay लगाते हो, ठीक है, ओवर करंट relay लगाते हो, but at the same time over heating तब भी आ सकती है अगर कूलिंग सिस्टम फेल हो जाए, इसीलिए आप यहां पे थर्मोकपल भी लगाते हो। टेम्परेचर चेक करने के लिए थर्मोकपल लगाओगे और हाई करंट डिटेक्ट करने के लिए ओवर करंट। ओवर स्पीड की अगर बात करें, ओवर स्पीड बेटा कब हो सकता है, अगर जनरेटर से सडनली लोड हटा दिया जाए तो आपका पीई रिड्यूस होता है, एक्सेलरेटिंग पावर पॉजिटिव होता है, इससे फिर से आपका एक्सेलरेशन पॉजिटिव होता है जिससे कि रोटर की स्पीड बढ़ जाती है। तो ओवर स्पीडिंग हुई ना रोटर की स्पीड बढ़ने से। अब आप कहोगे सर कोई बात नहीं, आप वॉल्व बंद कर दो जिससे कि शाफ्ट इनपुट कम हो जाए, लेकिन बेटा वॉल्व एकदम से बंद नहीं कर सकते ना, पानी का जो इनर्शिया है वो इतनी तेजी से पानी आ रहा है, पानी के इनर्शिया के कारण उसको एकदम से नहीं रोक सकते हो, इसीलिए यहां पे ओवर स्पीडिंग का खतरा होता है। लेकिन इसको डिटेक्ट कैसे करते हैं, by using a watt meter relay. Watt meter relay क्या होगा, ये चेक करेगा पावर आउटपुट, ठीक है, ये मॉनिटर करेगा पावर आउटपुट। अगर पावर आउटपुट एकदम से कम हो गया यानी सिस्टम पे लोड एकदम से गिर गया तो ये जनरेटर को डिस्कनेक्ट कर देगा। और एक दूसरा relay होता है बेटा जो कि मॉनिटर करता है स्टीम इनपुट को।
ये मॉनिटर करता है कितना स्टीम या पानी आ रहा है टरबाइन पे। तो जब आपको लगेगा कि आपको टरबाइन में वॉल्व को बंद करना है तो ये उसके वॉल्व को क्लोज कर देगा ताकि पानी आपका कम आ जाए। तो ये जो सेकंड relay होता है ना, ये स्पीड गवर्नर का ही हिस्सा होता है। याद है मैंने आपको पहले भी स्पीड गवर्नर समझाया था। स्पीड गवर्नर चेक करता रहता है स्पीड और फ्रीक्वेंसी। तो अगर ओवर स्पीडिंग होती है तो वो वॉल्व को बंद कर देता है, और अगर लो फ्रीक्वेंसी होती है तो वॉल्व को खोल देता है जिससे स्पीड बढ़ जाए। ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन, बेटा अगर स्पीड बढ़ती है तो वोल्टेज भी बढ़ जाती है जनरेटर की, क्योंकि वोल्टेज या EMF is proportional to frequency. तो ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन के लिए आप क्या यूज कर सकते हो? एसी ओवर वोल्टेज relay, जो कि तब ऑपरेट करेगा जब 110% से ऊपर आप निकल जाओगे अबव द रेटेड वैल्यू, यानी रेटेड वैल्यू को 10% अगर एक्सीड कर गए तो ये जनरेटर को डिस्कनेक्ट कर देगा। फेलियर ऑफ प्राइम मूवर, अगर प्राइम मूवर फेल हो जाता है बेटा तो जनरेटर को मैकेनिकल इनपुट नहीं मिलता। अब ये जनरेटर क्या करता है, ग्रिड से इलेक्ट्रिकल पावर ड्रॉ करके रोटेट करता है, that is it starts behaving as a motor. तो आप इसमें क्या करते हो, वॉट मीटर relay लगाते हो जो डायरेक्शनल है, क्योंकि अगर जनरेटर एक मोटर की तरह बिहेव करने लगा तो ये पावर डिलीवर करने की जगह एब्जॉर्ब करने लगेगा, यानी पावर फ्लो आपका रिवर्स हो गया। और ये कैसे जज हो सकता है, this can be judged by directional characteristic और अ डायरेक्शनल relay. और आपको ना यहां पे टाइम डिले भी देना पड़ेगा, क्योंकि कभी-कभी पावर सर्जेस आते हैं जिससे पावर फ्लो रिवर्स हो सकता है। पावर सर्जेस लेकिन टेम्परेरी होते हैं बेटा। लॉस ऑफ एक्साइटेशन और ओवर स्पीड का रीजन अलग-अलग हो सकता है ना वीरेंद्र। ओवर स्पीडिंग तब भी आ सकती है जब लॉस ऑफ एक्साइटेशन है, ओवर स्पीडिंग तब भी आ सकती है जब लोड कम है। अगर मान लो लोड कम हुआ और उससे ओवर स्पीडिंग आई, लॉस ऑफ एक्साइटेशन तो नहीं हुआ, तो वो एक्साइटेशन वाला ऑफसेट मोर relay तो डिटेक्ट करेगा नहीं, फिर क्या करोगे, पता ही नहीं चला ओवर स्पीडिंग का। तो इसीलिए अलग-अलग relay हैं। यहां पे टाइम डिले क्यों दे रहे हैं, क्योंकि सर्जेस के कारण ट्रिप ना कर जाए। सर्जेस शॉर्ट ड्यूरेशन के होते हैं तो ये थोड़ा रुक के ऑपरेट करेगा, यानी ये तभी ऑपरेट करेगा when there is a fault. अब स्टेटर प्रोटेक्शन में सिंपल है बेटा, आपने यहां पे क्या लगाया है, आपने लगाया है biased differential relay in all the three phases. तो अगर स्टेटर की वाइंडिंग में कहीं पे भी ग्राउंडिंग आई है, कहीं पे भी ग्राउंडिंग आई है, तो उस वाइंडिंग का डिफरेंशियल relay या उस फेज का डिफरेंशियल relay पकड़ लेगा और ये बता देगा that there is a fault. ठीक है, रिस्ट्रिक्टेड अर्थ फॉल्ट प्रोटेक्शन, इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, we compare the sum of the three currents with the neutral current. क्योंकि बेटा अगर कहीं पे भी फॉल्ट आता है तो तीनों करंट्स का सम न्यूट्रल करंट के बराबर नहीं होगा, तो इससे हम अर्थ फॉल्ट चेक कर सकते हैं in case of your winding. तो इसके अंदर पता है क्या होता है, कि अगर x परसेंट ऑफ वाइंडिंग, देखो ये न्यूमेरिकल बनता है यहां से, if x percent of winding is unprotected, तब हम क्या कहते हैं कि सेकेंडरी करंट सीटी का, सीटी का सेकेंडरी करंट कितना आता है, x बाय हंड्रेड वीपीएच, ये मैंने वोल्टेज निकाल ली x परसेंट वाइंडिंग की, divided by neutral resistance into CT ratio. CT ratio मैंने बताया था ना मैं क्या लेता हूं, secondary by primary, this must be greater than equal to I pickup. ठीक है, तो प्रोटेक्टेड वाइंडिंग कितनी हो जाती है, प्रोटेक्टेड वाइंडिंग होती है हंड्रेड माइनस एक्स। इसका पता है लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है बेटा कि अगर फॉल्ट, अगर आपका फॉल्ट बहुत छोटे एक्स में आ रहा है, एक्स का मतलब देखो कुछ ऐसे है, मैं समझा देता हूं। देखो ये पूरी वाइंडिंग जो है ना, इसकी वोल्टेज है वीपीएच। तो देखो यहां पे जहां पे फॉल्ट आ रहा है ना, ये वोल्टेज है X VPH where X is less than one या एक्स बाय हंड्रेड, ऐसे कर लो, और ये वोल्टेज पूरी है वीपीएच। तो न्यूट्रल में जो करंट जाता है ना ग्राउंड से ग्राउंड, वो एक्स वीपीएच के कारण जाता है। अब अगर एक्स की वैल्यू कम होगी तो आपका ये न्यूट्रल करंट कम होगा, तो X reduces, neutral current reduces, और अगर न्यूट्रल करंट कम होगा, relay does not detect fault, तो यानी छोटे एक्स के लिए relay को फॉल्ट ही नहीं मालूम चलेगा, तो यानी वो हिस्सा तो अनप्रोटेक्टेड रह गया ना, relay पकड़ेगा ही नहीं उस हिस्से में फॉल्ट को, तो वो हिस्सा क्या रह गया, अनप्रोटेक्टेड। ये लॉजिक है अनप्रोटेक्टेड का। अब इंटर टर्न फॉल्ट देखो, कभी-कभी क्या होता है मेरे बच्चों कि एक ही फेज के दो टर्न्स के बीच में फॉल्ट आ जाता है। इससे क्या हुआ, टर्न्स बाईपास हो गए। अब अगर आप दोनों एंड का करंट देखोगे, दोनों एंड पे तो करंट बराबर होगा ना, सोच के देखो, अगर बीच में कहीं पे 100 में से 10 टर्न आपके शॉर्ट हो गए, 90 बचे, तब भी एंटरिंग और लीविंग करंट बराबर होगा। तो इस तरह के फॉल्ट जो है आपके can not be detected by differential protection. इसमें हम लोग क्या करते हैं ना, एक फेज की वाइंडिंग के टर्न्स को दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, N by two, N by two, ऐसे एन बाई टू हर फेज को दो दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब देखो अगर किसी एक हिस्से में शॉर्टिंग आई है तो उससे क्या होगा, शॉर्टिंग आने से इसका रेजिस्टेंस कम हो जाएगा।
तो इसमें करंट ज्यादा होगा। यहां पे अगर I1 तो यहां पे I2, तो ये जो I2 आएगा this will be greater than I1। लेकिन बाकी जगह क्या होगा, I by two, I by two, ठीक है, I by two, I by two. अब बेटा अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, अगर आप इन दोनों के बीच में डिफरेंशियल relay लगाओगे अब ये फॉल्ट डिटेक्ट कर लेगा। तो आपने एक वाइंडिंग के दोनों एंड पे नहीं लगाया, आपने एक वाइंडिंग के दो हिस्सों के बीच डिफरेंशियल relay लगाया कि अगर कभी एक जगह शॉर्टिंग आ गई तो दोनों हिस्सों का करंट अनइक्वल होगा, which can be detected by a differential relay. समझ आया? इसको क्या बोलते हो? इसको आप बोलते हो split phase relaying. Split phase relaying कि एक फेज को हमने स्प्लिट कर दिया है, ठीक है भाई। Last is protection of transformer. इसमें डिफरेंशियल प्रोटेक्शन होता है जहां प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों साइड पे हम करंट ट्रांसफार्मर लगाते हैं and we connect a biased differential relay. क्या लगाते हैं? Biased differential relay. तो इससे क्या होता है, अगर प्राइमरी या सेकेंडरी वाइंडिंग में कहीं पे भी फॉल्ट होगा तो this differential relay will detect. लेकिन बेटा यहां पे एक चीज हमको क्या ध्यान रखनी है कि सीटी का कनेक्शन आपका नॉर्मल ट्रांसफार्मर से है, आरईएफ relay, आरईएफ क्या बोल रहे हो, नॉर्मल ट्रांसफार्मर से इसका सीटी का कनेक्शन अपोजिट होता है। यानी कि अगर आपका, अ, पावर ट्रांसफार्मर का जो भी कनेक्शन होगा, सीटी का कनेक्शन उससे उल्टा ही बनेगा। ऐसा पता है क्यों होता है? क्योंकि जब आप एक थ्री फेज ट्रांसफार्मर लेते हो बेटा, तो प्राइमरी और सेकेंडरी के करंट में फेज शिफ्ट आता है। अब अगर आप primary secondary current directly भी कंपेयर करोगे तो भी अलग-अलग ही आएंगे भाई, क्योंकि फेज शिफ्ट तो है ही। सोच के देखो ना, फेज शिफ्ट तो है ही। तो अगर आपका कोई रिस्ट्रिक्टेड अर्थ फॉल्ट relay बताया तो अभी ये बताया तो सही, इस पे ऐसे ही न्यूमेरिकल आएगा। लक्ष्मण अगर आपको डिटेल में देखना है बेटा, मेरे कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स के अंदर देख लो इसी चैनल पे, लेकिन अभी मुझे वो इंफॉर्मेशन कवर करनी है जिससे तुम्हारा फेब के एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए, समझ रहे हो? अगर आप जीरो से सीख रहे हो तो this will not be an ideal course for you. अब देखिए भाई क्या होता है कि यहां पे आपका नॉर्मल कंडीशन में भी प्राइमरी और सेकेंडरी का करंट इक्वल नहीं होता, there is a phase shift between the two. और वो फेज शिफ्ट क्यों आ रहा है? Because of the phase shift offered by a three phase transformer. तो अगर आप दोनों साइड का कंपेयर करोगे करंट, आपको ऐसा लगेगा हमेशा ही फॉल्ट है। तो उस फेज शिफ्ट को कैंसिल करने के लिए आप जो सीटी का कनेक्शन करते हो वो ट्रांसफार्मर से उल्टा करते हो, <clears throat> ठीक है, सीटी का कनेक्शन ट्रांसफार्मर से उल्टा होगा।
लेकिन सर दोनों तरफ टर्न्स भी तो अलग-अलग होते हैं, अब उसको भी तो कंपेंसेट करना पड़ेगा। तो इस पे देखो एक ऐसा क्वेश्चन बन जाता है। क्वेश्चन क्या बनता है कि आ 66 by 6.6 kV delta star transformer has 500 by 5 ampere CT on low tension side, compute CT ratio on HT side. अब देखो मैं इसको बहुत बेसिक से मैं सॉल्व करता हूं, ठीक है, एकदम बेसिक से। मैं क्या बोलता हूं आप लोग को कि आप ना दो चीजें देखो, एक तो प्राइमरी यानी जो यहां पे हाई टेंशन है, और एक सेकेंडरी जो कि आपकी लो टेंशन है। अब ये ध्यान रखें कि सीटी जो होते हैं ना हमेशा सिंगल फेज होते हैं। सीटी क्या होते हैं हमेशा? सिंगल फेज। तो जब थ्री फेज की बात हो रही है तो basically you will have to use three transformers, एक की जगह ना थ्री यूज करोगे तब वो बनेगा। जैसे bank of three single phase transformer होता है ना। अब यहां पे देखिए भाई, सबसे पहले वोल्टेज की बात करें तो यहां पे 66 है, यहां पे 6.6 है। अब आप करंट मान लीजिए, यहां पे मान लो आई है। अब यहां पे कैसे निकालोगे? पावर कंजर्वेशन से। वैसे तो देखो रूट थ्री दोनों तरफ से कट ही जाता है, फिर भी चलो मैं बेसिक से बता रहा हूं तो मैं लिख रहा हूं। तो यहां से जो करंट आया दैट बिकम्स टेन आई। अब ये जो करंट आता है ना लाइन करंट बेटा, यही सीटी का प्राइमरी करंट भी होता है। सीटी का प्राइमरी करंट क्या है? ट्रांसफॉर्मर का लाइन करंट। नॉर्मल ट्रांसफॉर्मर का जो लाइन करंट है वो सीटी का प्राइमरी है। अब आई सेकेंडरी सीटी, अब हाई टेंशन का तो मुझे पता नहीं है ना, तो मैं यहां पे मान लेता हूं I by K, K is to one ratio मैंने लिया है, तो आई बाय के, इसका 500 बाय 5 है, तो ये हुआ आई बाय 10। अब सीटी का कनेक्शन देखिए, डेल्टा साइड पे स्टार होगा, स्टार साइड पे डेल्टा होगा।
अब सीटी का लाइन करंट, अब स्टार है तो फेज के बराबर और डेल्टा है तो root three times the phase. अब मैं कहता हूं नॉर्मल कंडीशन में विदाउट अ फॉल्ट दोनों बराबर आने चाहिए, दोनों बराबर आने चाहिए, तो यहां से के निकल जाता है। चमका, देखो जी ये आ गया के। ऐसे निकाला जाता है सीटी रेशियो, समझे? फिर से बता देता हूं, पहले वोल्टेज लिखा, फिर एक का करंट आई मान के दूसरे का करंट निकाला, ये सीटी का प्राइमरी बना, सीटी का सेकेंडरी करंट निकला सीटी के रेशो से। अब सीटी का कनेक्शन देखा, उससे लाइन करंट निकाला, लाइन करंट को इक्वेट करके सीटी रेशो निकल गया। अगला होता है Buchholz relay. Buchholz relay use होता है to detect the fault below the oil level. ये बकल्स relay कहां लगता है? It is connected between, connected between conservator and transformer tank. कहां कनेक्टेड होता है? कंजर्वेटर और ट्रांसफॉर्मर टैंक के बीच में। इसमें बेसिक फंडा क्या होता है बेटा कि जब कभी फॉल्ट आता है तो एक आर्क प्रोड्यूस होती है जिससे कि हीट पैदा होती है। हीट पैदा होने से क्या होता है? ऑयल डीकंपोज होता है। ऑयल डीकंपोज होता है तो गैसेस बनती हैं, गैसेस ऑयल पे प्रेशर लगाती हैं जिससे ऑयल भागता है टैंक से कंजर्वेटर की तरफ। जब ऑयल भागता है टैंक से कंजर्वेटर की तरफ, तब बेटा ये जो बीच में, ये जो बीच के अंदर आपकी एक प्लेट है, इस प्लेट पे प्रेशर पड़ता है, इस प्लेट को ये पुश करता है जिससे कि स्विच एक्टिवेट हो जाता है एंड ट्रांसफॉर्मर गेट्स डिस्कनेक्टेड। तो इसके अंदर याद क्या-क्या रखना है, it detects the incipient fault यानी internal fault below the oil level, ठीक है, बिलो द ऑयल लेवल। तो इससे ट्रांसफॉर्मर ऑयल डीकंपोज होता है जो कि 70 से ज्यादा परसेंट हाइड्रोजन कैरी करता है। हाइड्रोजन की गैस लाइट होती है, ये ऑयल के ऊपर जमा होने लगती है जिससे ऑयल को दबाती है, ऑयल भागता है कंजर्वेटर में और ये स्विच को प्रेस कर देता है। और फिर देखो आपने ऊपर एक नोजल भी दिया है जहां से गैस सैंपल का कंपोजिशन आप चेक कर सकते हो, ठीक है। <clears throat> ये बात क्लियर हो गई। चलो ये क्वेश्चन देखिए जरा। अब देखो यहां पे एक एक ही डॉट दिखाया है तो आप करंट की डायरेक्शन नहीं निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहां पे 250 250 क्यों दिखा दिया है, ये वाला 220 है शायद, ठीक है, हाँ जी। तो आप करंट की डायरेक्शन नहीं बता सकते हो तो आप सीधे सब्ट्रैक्ट करना। करो जरा इसको, कितना आएगा ऑपरेटिंग कॉइल में करंट, फटाफट बनाओ। Current in the operating coil, चलो भाई कम ऑन एवरीवन, किस रेटिंग तक बकल्स relay यूज होता है? यहां पे लिखा नहीं है क्या मैंने? ये बेटा 500 केवीए तक यूज होता है, ये लिखा तो है, above five, below 500 KVA last point, ठीक है। हाँ जी, तो आप यहां पे क्या कहेंगे कि यहां पे आप कहेंगे करंट आ रहा है, ऐसे मान लो 220 इंटू फाइव बाई फोर हंड्रेड, यहां पे आ रहा है 250 इंटू फाइव बाई फोर हंड्रेड। डायरेक्शन ना पता हो तो हमेशा सब्ट्रैक्ट करें, तो ऑपरेटिंग कॉइल में जो करंट जाएगा वो दोनों का डिफरेंस 30 into five by four hundred point three seven five C, ठीक है। अगला, A 10 MVA 11 kV 3 phase alternator is protected by Merz Price circulating current scheme. The star points are earthed through a resistance of 5 ohm. CT ratio 5 by 1000. Relay is set to operate when there is a out of balance current 1.5 percentage winding which is unprotected. ये डायग्राम को इग्नोर कर दो, इसका कोई रोल नहीं है। आपका ये जनरेटर प्रोटेक्शन वाला आ गया। आदिल बेटा पावर इलेक्ट्रॉनिक्स ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूं, संकल्प बैच वाली प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, उसके अंदर 7 वीडियोस हैं, 7 मैराथन हैं फॉर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स। देखो इसको कैसे करोगे ना, x by hundred V P H, V P H है ग्यारह हजार बाय रूट तीन डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस कितना दिया है 5 ओम, सी टी रेशो पांच बाय हजार equal to the pickup current 1.5। तो यहां से एक्स निकाल दो, हजार से हजार कट गया, पांच से पांच कट गया। वेयर इज माई कैलकुलेटर? देखो 5 से 5 कट जाएगा भाई, हजार से हजार कट गया, तो 100 रूट तीन बाय ग्यारह, फिफ्टीन पॉइंट सेवन फोर।
ये आ रहा है यार, आपका क्या आ रहा है बताओ, आप लोग का क्या आ रहा है? अच्छा 1.5 मैं भूल गया ना, 23.6 सॉरी। बेटा अभी तो मैंने सिर्फ मशीन के रिकॉर्डेड वीडियोस लॉन्च किए हैं Kreatryx dot graphy dot com पे। अगला देखो, minimum resistance to protect 90% of winding. 90% अगर प्रोटेक्टेड है तो अनप्रोटेक्टेड कितनी होगी? अनप्रोटेक्टेड कितनी होगी? 10%। तो आप क्या लिखोगे, देखिए 10/100 है ना, यही फॉर्मूला चलता है। अब रेजिस्टेंस पूछ लिया, ठीक है, तो यहां से आर कितना आ गया, eleven by root three point one, one point one by root three, five point five by root three, point four seven, नहीं यार, टू पॉइंट वन वन सिक्स, ये आ गया बी, ठीक है, 2.116। लास्ट देखिए, percentage of differential relay will eliminate the following difficulty in differential protection. मतलब जो परसेंटेज डिफरेंशियल relay लगाए थे ना, जो बायस डिफरेंशियल relay था, वो क्या डिफिकल्टी एलिमिनेट कर रहा था, बताओ कौन सी डिफिकल्टी से आप बच रहे थे भाई, बोलिए। तो आंसर इज डी। रेशो में जो भी एरर आता है, चाहे सैचुरेशन के कारण आए या जनरली आए, तो उससे क्या होता है, एक नॉर्मल डिफरेंशियल relay उसे फॉल्ट समझ लेता है, लेकिन परसेंटेज डिफरेंशियल relay उसे फॉल्ट नहीं समझेगा। ठीक है भाई, तो मैंने आपको सारी तरह के न्यूमेरिकल बता दिए। और बच्चों अगर न्यू ईयर पे आपका भी वही रेजोल्यूशन है जो हमारा है, that is getting the best result in GATE exam, तो आप लोग फटाफट से Unacademy ज्वाइन कर सकते हैं and you can get right now 23% off on all the subscription. चाहे आईआरएमएस के लिए आप यूपीएससी और गेट का कॉम्बो खरीदें, चाहे आप गेट ज्वाइन करें, या फिर आप कोई और Subscription लेते हो, सब पे 23% ऑफ है यूजिंग ANKITESE। हाँ बेटा गुरुराज, क्योंकि करंट बहुत हाई होता है ना। कंट्रोल का ब्रह्मास्त्र करा तो दिया मनीष सर ने, ऑलरेडी खत्म हो चुका है कंट्रोल का ब्रह्मास्त्र संडे को। हाँ कल 9:30 बजे ही होगी, कल इकोनॉमिक लोड डिस्पैच करेंगे।
और देखो आपके लिए गेट और यूपीएससी का कॉम्बो भी है। अभी अगर आप ज्वाइन करते हो इसको आईआरएमएस के लिए यूजिंग कोड ANKITESE, तो आपको इस पे भी 23% ऑफ मिलेगा भाई, ठीक है। और 8 जनवरी को आपका अगला ऑल इंडिया मॉक टेस्ट होने वाला है, तो इसके लिए बढ़िया से तैयारी कर लो। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, इसमें एनरोल कर लेना। फ्री टेस्ट है यूजिंग ANKITESE। आपके 4 टेस्ट बचे हैं जनवरी में, they are very very important for you. और देखो भाई यहां पे आपके पास क्या है, ये लिंक है जहां पे ढेर सारा आपके पास प्रैक्टिस मटेरियल है जिससे कि आप अपने कॉन्सेप्ट्स को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं। रिंग मेन बेटा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है वीरेंद्र, इसलिए उस पर चर्चा नहीं किया हूं, ठीक है। अब यहां पे देखिए जब आप अनअकैडमी ज्वाइन करते हैं then you can take plus as well as iconic, दोनों में ही ना आपको टॉप टीचर्स मिलेंगे, ऐप पे स्टडी मटेरियल मिलेगा, टेस्ट सीरीज। लेकिन आइकॉनिक में नए क्वेश्चन में डाउट आता है तो वीडियो सोल्यूशन, घर के लिए printed notes, one to one live mentorship, strategy and study plan and interaction using audio during the open house session, ठीक है। और देखो आप लोग टेस्ट सीरीज ले सकते हो, हमने 4 महीने की टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी है, इसमें 70 से भी ज्यादा टेस्ट हैं। तो अगर आप इसमें देते हो part test, subject test, mock test, multi subject test, तो आप इस पे भी 10% डिस्काउंट पा सकते हो यूजिंग ANKITESE। तो अभी के अभी अनअकैडमी ऐप पे जाइए बेटा, प्लान डिसाइड कीजिए, ड्यूरेशन डिसाइड कीजिए and then simply use code ANKITESE to get maximum discount. और आप रिजल्ट्स देख सकते हो बेटा, गेट 22 में टॉप 10 में 4 रैंकर्स हमारे थे, इस साल इससे भी बेहतर रिजल्ट प्रोड्यूस करेंगे और नेक्स्ट ईयर आप लोग भी ऐसे ही आ सकते हो इस पोस्चर पे, just you have to join Unacademy. और ESE में देखो अभी रिजल्ट आया बेटा, तो गजब तरीके के रिजल्ट्स आए हैं इलेक्ट्रिकल एंड ECE से। इसमें AIR 13 मैंने डिस्प्ले नहीं किया, एक और रैंकर है AIR 13 जिनका इंटरव्यू मैंने आप लोगों के लिए लिया था, यश यादव, ठीक है। और अगर फाइनेंशियल इशू है ना तो ईएमआई पे ले सकते हो बेटा, यहां पे अपनी फीस आप मंथ ऑन मंथ भर सकते हो, कोई ईएमआई पे इंटरेस्ट पे नहीं करना है। पेपर वर्क में सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड है and you can repay the loan in flexible amount of time. और आपके लिए जो लेटेस्ट बैच है बेटा, इसमें नेटवर्क स्टार्ट हुआ है, ढांडे सर ने स्टार्ट किया है फॉर 2024, 2025 के लिए भी नेटवर्क स्टार्ट हुआ है, आईआरएमएस के लिए भी नेटवर्क स्टार्ट हुआ है। और आईआरएमएस का जो जीएस का बैच है ना, वो 18 दिसंबर से आपका चालू हो चुका है। अब आप ये देखो, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहां पे मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। हम्म। शुभम बेटा वो एडमिट कार्ड मिलने के बाद आएगा ना आपका फीस रिफंड, एडमिट कार्ड तो आने दो। और देखो आप लोग को अगर मेरा पुराना स्टडी मटेरियल चाहिए कंट्रोल एनालॉग का, तो अनअकैडमी ऐप के होम पेज पे जाना, कम्युनिटी में डिस्कवर पे आपको वहां पे मेरा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। सो थैंक यू एवरीवन। अब हम लोग कल मिलेंगे 9:30 बजे, इकोनॉमिक लोड डिस्पैच कवर करेंगे और पावर सिस्टम का क्रैश कोर्स वाइंड अप करेंगे। Let's crack it.